नमस्कार प्यारे बच्चों, क्या हालचाल हैं? UPSC IAS की प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए हम लोग प्रयासरत हैं कि इतिहास विषय को लेकर हम लोगों के बीच एक, एक ऐसा रिलेशन बन जाए जो इतिहास को समझने में, सीखने में मददगार साबित हो। ठीक है, तो इन्हीं संदर्भों को लेकर हम लोग इतिहास को लेकर चल रहे हैं। और जैसा कि आपको पता है कि क्रमबद्ध ढंग से चूंकि अध्यायों को हम लोग लेकर चलेंगे और एक चेन, कल हम लोग ने जिस लेक्चर में जैसे चर्चा की थी, तो चेन अगर हम लोग की बन जाएगी, है ना, तो निश्चित तौर पर एक समझ विकसित हो जाती है, बहुत आसान हो जाता है हमें इतिहास को समझना। ठीक है, तो उस चेन के संदर्भ में ही हम लोग वैदिक काल को आज प्रथम अध्याय के रूप में पढ़ेंगे। तो उससे क्या है, पूर्व वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, 600 ईसा पूर्व में 16 महाजनपद हैं, प्लस जैन बौद्ध धर्म है। वहीं पे हम लोग शैव और वैष्णव धर्म को भी समझ लेंगे, जिससे कि धर्म की एक पूरी एक जगह आपके पास चीज़ें उपस्थित रहें, है ना। नहीं कहीं और शैव धर्म या वैष्णव धर्म को पढ़ना फिर वो डिफर हो जाता है, है ना। उसी क्रम में फिर हम लोग मगध का उत्थान पढ़ेंगे, मौर्य काल पढ़ेंगे, मौर्योत्तर काल पढ़ेंगे, है ना। तो ये पूरा एक क्रम चलता रहेगा और अंत में हम लोग पाषाण और हड़प्पा को भी पढ़ लेंगे। ठीक है, तो एकदम निश्चिंत होके चीज़ों को सुनिए, समझिए और सीखिए। ठीक है, चलिए आज की कक्षा को हम लोग शुरू करते हैं। इतिहास आपके सामने लिखा हुआ है। अच्छा, चलिए आपसे एक प्रश्न पूछते हैं। ठीक है, आज की कक्षा को हम लोग एक प्यारे से छोटे से प्रश्न से शुरू करते हैं। प्रश्न है, बताइए इतिहास के कितने भाग हैं? जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से, कम ऑन इंडिया। एक बहुत ही साधारण सा प्रश्न आपके सामने है कि इतिहास के भाग कितने हैं। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। जिन बच्चों ने तीन बोला है उनको बहुत बहुत शाबाशी। ठीक है, अच्छा तीन कौन कौन से हैं, जल्दी से इसका जवाब।
मन में, है ना, मन में तेज से बोलो, ठीक है। तो दिया। अच्छा, अब देखना, इस बात को समझना कि अब आपने जो जवाब दिया है, अब आप इसको जरा मैच करिए। इतिहास के कितने भाग हैं? तीन भाग हैं, ठीक है। तो यहां पर हम लोग किसकी चर्चा कर रहे हैं? इतिहास के भाग की, ठीक है, भाग। इतिहास के तीन भाग हैं। बहुत बढ़िया आप लोगों ने जवाब दिया है, ए, बी और सी, ठीक है, तीन भाग हैं। वेरी गुड, शाबाश। तो तीन भाग में पहला भाग कौन सा है? तो पहला भाग है प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, ठीक है, प्रागैतिहासिक काल, वेरी गुड। दूसरा कौन सा है? दूसरा है आद्य इतिहास, वेरी गुड, शाबाश, ठीक है। तीसरा कौन सा है? तीसरा है इतिहास। <laughs> आप में से कितने बच्चे हैं जिन्होंने ये जवाब दिया था? ठीक है, वो बच्चे अपनी पीठ थपथपा सकते हैं, लेकिन जिन्होंने प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक जवाब दिया था वो सही नहीं है, ठीक है, वो सिलेबस है, है ना। तो ये तो देखो कि सिलेबस को हम किस ढंग से पढ़ते हैं, है ना, इससे हमको ये समझ में आता है कि हम सिलेबस का हमारा ढंग क्या रहता है पढ़ने का, ठीक है। अच्छा, अब प्रश्न उठता है, अच्छा हाँ, पहले तो इन शब्दों को देख के बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, है ना, अभी आपको याद होने वाला है, दो मिनट लगेंगे आपको याद हो जाएगा। देखो, प्रागैतिहासिक काल का आशय क्या है, इसको हम लिख सकते हैं प्राक धन इतिहास। देखो आराम से समझना, प्राग धन इतिहास लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। प्राग का मतलब क्या होता है? पूर्व, पूर्व का मतलब प्री, बिल्कुल सही है। और हिस्ट्री, इतिहास को क्या लिखेंगे? हिस्ट्री। तो क्या बोलेंगे इसको? प्री हिस्ट्री। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अब आसान हो गया शब्द, है ना। तो प्रागैतिहासिक काल प्री हिस्ट्री, प्रागैतिहासिक काल प्री हिस्ट्री, ठीक है। तो ये आसान शब्द है जो हम आसानी से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आ जाओ दूसरे शब्द पे जिसका नाम है आद्य इतिहास, ठीक है। आद्य इतिहास में आद्य का मतलब होता है प्रोटो, ठीक है, प्रोटो हिस्ट्री, प्रोटो और हिस्ट्री। बोलो हाँ या ना, ये बात भी समझ में आ गई, प्रोटो हिस्ट्री। और ये अपना हिस्ट्री तो है ही, यहां तो कोई समस्या है नहीं, ये भाई ये भी स्पष्ट है, ठीक है। तो हमें तीनों चीजें क्लियर हो गई, एकदम स्पष्ट हो गई। अच्छा, जब हमें तीनों चीजें स्पष्ट हो गई तो हमारे मन में फिर एक प्रश्न आना चाहिए कि हम इतिहास को इतिहास शब्द से ही क्यों नहीं पढ़ लेते हैं, हम इसको तीन भागों में क्यों पढ़ रहे हैं?
ऐसी क्या मजबूरी है, ऐसी क्या समस्या है? तो देखिए समस्या है क्या है, आइए उस समस्या को समझते हैं और उस समस्या का निदान करते हैं, और निदान केवल एक शब्द में हो जाएगा। हाँ, ये आपके लिए विशेष चीज है, केवल एक शब्द में आपका निदान हो जाएगा कि इन तीनों में अंतर क्या है। ठीक है, चलिए इसको समझ लेते हैं। देखो, सबसे पहले तो ये देख लो कि इन शब्दावलियों को समझ लो। प्रागैतिहास, आदि इतिहास और इतिहास। ठीक है, प्रागैतिहास का मतलब है कि इतिहास के पहले का इतिहास। इसको समझो जरा, क्या लिखा है? प्री हिस्ट्री, यानी कि प्री हिस्ट्री का मतलब क्या हुआ? हिस्ट्री का प्री। ये बात समझ में आई? बस इसी समझ को तो हम लोग को विकसित करना है ध्यान से, है ना। अब देखना, अब इसको हम लोग और बेहतर ढंग से कैसे समझेंगे कि इन तीनों में जब अंतर करेंगे, अंतर एक वाक्य से हो जाएगा, शब्द से हो जाएगा, वो क्या है? लेखन कला। क्या है? लेखन कला। लेखन कला से इन तीनों में अंतर स्पष्ट हो जाएगा। बहुत ध्यान से चीजों को समझिएगा यदि आप बिल्कुल पहली बार देख रहे हैं। ठीक है, अंतर कैसे हो जाएगा कि यह है प्रागैतिहासिक काल, इतिहास का पहला भाग। ठीक है, जब हम इतिहास के इस भाग में टहल रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, तो हमें ना तो लेखन कला मिली है, और मिली नहीं है तो हम इसको पढ़ भी नहीं पाएंगे। एकदम स्पष्ट है, कहीं कोई समस्या नहीं। ये बात समझ में आ गई। अर्थात इतिहास के उस भाग को प्राक इतिहास कहा जाता है जिस भाग में हमें लिखित विवरण प्राप्त ना हुए हों। क्लियर है? अब ये आपका एक कॉन्सेप्ट हो गया कि इतिहास के उस संपूर्ण भाग को जिसमें हमें लेखन कला मिली ही नहीं, या ये कह लो कि लेखन कला की समझ ही नहीं थी, ये ज्यादा बेहतर होगा कहना कि लेखन कला की उनको उस समय के लोगों को समझ नहीं थी। तो जब तक लोगों में लेखन कला की समझ विकसित नहीं हुई तब तक हम कह सकते हैं कि वो समय प्राक इतिहास कहलाता है। ये बात समझ में आ गई? वेरी गुड, शाबाश। अब प्रोटो हिस्ट्री यानी कि आदि इतिहास को समझ लो। आदि इतिहास को कैसे समझेंगे? आदि इतिहास का मतलब हुआ कि लेखन कला तो थी, है ना, यानी कि लोगों को लिखने की समझ थी, लेकिन हम उसे पढ़ नहीं पाए हैं।
यह हमारी कमी है भाई, उन लोग की कमी थोड़ी है, उन, उनको तो लिखना आता था, वो तो लिख के चले गए, लेकिन उस लिखे को हम लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं। हम शायद उतनी गंभीरता से, मजबूती से चीजों को प्रस्तुत नहीं कर पा रहे हैं कि वो क्या लिख गए। ठीक है, तो क्या इसको हम बोलेंगे कि इतिहास का ऐसा समय जब हमें लेखन के प्रमाण तो मिले हैं लेकिन उसे हम पढ़ नहीं पाए हैं। Full stop. तो पढ़ नहीं पाए हैं तो वो पूरा का पूरा इतिहास किसमें आ जाएगा? आदि इतिहास में। ये भी स्पष्ट है, एकदम क्लियर हो गया है ना। अच्छा, वेरी गुड। इतिहास का मतलब क्या है? अच्छा, ये बातें हम इसलिए हम लोग चर्चा में रखते हैं जो हमने कल मूल बात आपसे कही थी। क्या कहा था कि आपका इतिहास से जुड़ाव तभी संभव है जब आप इतिहास को समझने लग जाएंगे, है ना। तो ये सारी चीजें आपकी इतिहास के प्रति समझ को विकसित करने वाली हैं, क्योंकि आप एक अभी बड़े मैराथन में शामिल होने वाले हैं, है ना। उस मैराथन का मतलब कि आप प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ेंगे, आप मध्यकालीन भारत का इतिहास पढ़ेंगे, आप आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ेंगे, आप कला और संस्कृति को पढ़ेंगे। तो आधार अगर मजबूत होगा तो कक्षा कोई भी हो, कैसी भी हो, विषय का आधार आवश्यक होता है। मानस पटल पे ऐसी छाप विषय की होनी चाहिए जिससे आप अपने आप को एक मजबूत स्थिति में पाएं, है ना। तो आधार मजबूत रहेगा, है ना। अब यहां पर देख लेते हैं इतिहास का मतलब क्या है कि इतिहास उसे कहते हैं जब लेखन कला थी और हमने उसे पढ़ भी लिया है। तो मुख्यतः इतिहास क्या है? तो लेखन कला के संदर्भ में इतिहास वह है कि जब लेखन कला की समझ लोगों में आ गई थी, वो लेखन कर रहे थे और उस लेखन को हमारे द्वारा पढ़ भी लिया गया। यह है इतिहास और लेखन का संबंध।
अब उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा और ये तीनों ही अंतर आपको स्पष्ट हो गए होंगे। ये वास्तविक भाग हैं इतिहास के, ठीक है, ये बात भी समझ में आ गई, वेरी गुड, शाबाश। अच्छा, इसमें हम लोग अब जैसे मान लीजिए आपके मन में फिर भी एक दुविधा रहती है, दुविधा क्या रहती है कि सर इन लोगों ने लिखा क्यों नहीं? <laughs> लिखना चाहिए था, लाखों वर्षों का इतिहास है। अरे भैया, तो उनके मन में समझ ही नहीं आई थी तो कैसे लिखते, ठीक है, तो उनमें समझ नहीं थी, इसीलिए समझ शब्द का प्रयोग किया गया कि लेखन की समझ विकसित नहीं हुई थी, ठीक है। फिर दूसरा प्रश्न आपके मन में आ सकता है कि आदि इतिहास यानी कि प्रोटो हिस्ट्री, लेखन कला के ऐसा क्या कि हम पढ़ नहीं पाए, क्या विशेषता? तो विशेषता के संदर्भ में अगर हम लोग देखें तो देखो, आदि इतिहास के अंतर्गत जैसे प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत हमारा कौन सा अध्याय रहता है? हम लोग पाषाण काल पढ़ते हैं, हाँ या ना? ये आपका प्रागैतिहासिक काल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, आदि इतिहास के अंतर्गत हम क्या पढ़ते हैं? आदि इतिहास के अंतर्गत हम कितने अध्याय आते हैं भारतीय इतिहास में? तो मुख्यतः अगर हम देखें तो हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता ये जो है ये आदि इतिहास के अंतर्गत हड़प्पा सभ्यता आती है। इसका मतलब ये है कि हड़प्पा सभ्यता में जो कुछ भी लिखा, जो कुछ भी लिखा गया हम उसे पढ़ नहीं पाए, ठीक है। तो कारण क्या है, आइए कारण को समझते हैं। ऐसा इन्होंने विशेष क्या लिखा? तो देखो, इन्होंने किया क्या कि जो हम लोग को प्राप्त हैं इनके लिपि के नमूने, तो जब ये लिखते थे तो ये बड़े विशेष प्रकार की डिजाइन टाइप की बनाते थे, है ना। जैसे इस तरह से उन्होंने कुछ बना दिया, या इस तरह से, इस तरह से उन्होंने कुछ बना दिया, ठीक है, इस तरह से उन्होंने कुछ बना दिया। तो कहने का आशय, अच्छा ये बताइए, ये आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं, ये आपको क्या दिखाई दे रहा है? तो आप खुद कहेंगे कि ये लेखन तो छोड़ो, ये चित्र टाइप के दिखाई दे रहे हैं, है ना। लेकिन अब मुद्दा यह है कि यही हड़प्पा लिपि है, लिपि के नमूने हैं, तो सीधी सी बात है ये अक्षर भी होंगे।
अब कुछ नहीं करना है आपको, इन दोनों को मिला देना है। दिख रहे हैं चित्र जैसे लेकिन भाग है अक्षर का, तो दोनों को मिला दो तो इनकी क्या हो जाएगी कि हमको क्या मिला है लिपि के रूप में, चित्राक्षर। बस आपका हल निकल आया, चित्राक्षर। चित्राक्षर रूप में उन्होंने लेखन किया है, है ना। क्योंकि देखो अगर मानव द्वारा ब्रह्मी लिपि को पढ़ लिया गया, है ना, या खरोष्ठी लिपि को पढ़ लिया गया, आरमाइक लिपि को पढ़ लिया गया, यूनानी लिपियों को पढ़ लिया गया, दुनिया की तमाम भाषाओं को, लिपियों को पढ़ लिया गया, तो इसमें फिर ऐसी क्या विशेषता है? तो कुछ तो विशेषता रही होगी। तो पहली तो बच्चों आप ये समझिए कि पहली तो ये विशेषता है चित्राक्षर, है ना, चित्र रूपी। अच्छा, उसके बाद समस्या क्या है कि बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, इस तरह से मूवमेंट है लिखने का। तो जैसे आप, अच्छा बताइए, जैसे आप हिंदी लिखते हैं, अब जैसे हमने ये हिंदी लिखा तो कैसे लिखा? पहले हम लेफ्ट टू राइट गए, अब इसको हम इस तरह से लिखते जाएंगे, फिर इधर लौटेंगे, फिर लौटेंगे, तो लौट लौट के लिखेंगे, ऐसा नहीं है कि ऐसे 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 लिखें, है ना। आप मान लीजिए उर्दू लिखते हैं तो इस तरफ से लिखेंगे, भाई लिखना नहीं आता हमको, है ना, इस तरफ से लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा राइट टू लेफ्ट, है ना, इस तरह से। अब ये क्या है? ये राइट टू लेफ्ट है, फिर लेफ्ट टू राइट है। तो इस तरह का जो हमें लेखन दिखाई देता है उसी को बोलते हैं बूस्त्रोफेदन। क्या बोलते हैं? बूस्त्रोफेदन। बूस्त्रोफेदन ये अंग्रेजी शब्द है, ठीक है, या इसको हम हिंदी में बोलते हैं गोमूत्रिका लिपि, ठीक है, बूस्त्रोफेदन या गोमूत्रिका लिपि। बताइए, ये बात भी समझ में आ गई है ना? ओके है, कोई समस्या वाली बात नहीं। अब यहां तक तो समस्या नहीं है।
है ना। अच्छा, नोट करना है ये सब, है ना, कुछ भी ऐसा नहीं है जो बोर्ड पे लिखा हो और आपके रजिस्टर पे ना लिखा हो, तो लिखना जरूर है, ठीक है, तो इसको नोट करिएगा। अच्छा, तो ये पूरा मामला समझ में आ गया। इतिहास में तो कोई समस्या नहीं है, है ना, क्योंकि हमको मिला भी है और हमने पढ़ भी लिया है और कोई ऐसी हमको समस्या नहीं है। लेकिन फिर भी यहां पर भी एक समस्या पे हम लोग चर्चा छोटी सी कर सकते हैं। क्या कि इतिहास पर जब हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है, तो एक मन में सवाल आता है कि सबसे प्राचीन जो लिखित साक्ष्य हमारे पास उपलब्ध हैं वो क्या है, ठीक है। तो उसका सीधा सा एक उत्तर हम लोग लिख लेते हैं कि अशोक के अभिलेख। क्या लिख लेते हैं? अशोक के अभिलेख। तो ये जो अशोक के अभिलेख हैं, इसका मतलब समझे हो कि ये सबसे प्राचीन लिखित सामग्री हमारे पास उपलब्ध है, अर्थात तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पहले का लिखित विवरण हमारे पास कोई उपलब्ध नहीं है, जबकि पूरा का पूरा वैदिक काल है, जैन बौद्ध धर्म है, पुराण उपनिषदीय परंपरा है, तमाम प्रकार की चीजें, शब्दावलियां आप परिचित होते हैं, वो सब पहले का है, लेकिन प्राप्त नहीं है। प्राप्त नहीं है का मतलब समझ रहे हो आप? कहते हैं कि अच्छा, हम अभी मार्केट जाएंगे या कहीं जाएंगे तो हम अगर चाहें तो हम ऋग्वेद खरीद सकते हैं, सामवेद खरीद सकते हैं, पुराण खरीद सकते हैं। तो कहने का आशय ये है कि जैसे मान लीजिए कि ये कोई पुस्तक है, है ना, कोई बुक है और ये बहुत पुरानी है, ठीक है, 600 ईसा पूर्व की, तो ये आज हमारे पास उपलब्ध नहीं है। ये मूल रूप में, ये अपने मूल रूप में हमारे पास उपलब्ध नहीं है। उत्तरोत्तर बढ़ते क्रम में इन पुस्तकों को लोगों द्वारा, विद्वानों द्वारा लिखा गया, उनके द्वारा जो लिखा गया उनके माध्यम से हमको ये पुस्तकें प्राप्त हैं। इस बात को समझे, गंभीर बात थी। तो मूल रूप में नहीं प्राप्त है, लेकिन प्राचीन है तो हमें प्राप्त है।
उस समय बाद के, जैसे मान लीजिए कि आज हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ी देर के लिए लिखना बंद, जैसे मान लीजिए आप ना लिखें, केवल सुने, हो सकता है आप में से कुछ यही कर रहे हो, है ना। <laughs> लेकिन ऐसा करना उचित नहीं है। लेखन के लिए आपको सलाह दी जा रही है और इस सलाह को आ, भाई मानने के लिए आप बाध्य तो नहीं है, लेकिन फिर भी सही रहता है। एक अनुभव के आधार पर आपसे कहा जा रहा है कि लेखन जरूर, लिखना जरूर। तो जैसे आ, जैसे हम बोल रहे हैं, आप सुन रहे हैं, ठीक है, ये 2022 की बात है। हुँ? तो हमने बोला कब? 2022 में। आपने सुना कब? 2022 में, ठीक है। अब इस बोले और सुने को कोई 2032 में, 35 में लिखे तो आप ये तो नहीं कहोगे कि ये जो पुस्तक हमारे हाथ में ये 2022 की है, वो तो बाद की ही कहलाएगी ना। हाँ, उसमें जो लिखा है वो 2022 का है, ठीक है। अब उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, है ना, कि चीजों को कोट कर करके लोगों ने लिखा तो उससे हम लोगों ने पुस्तकों का एक संग्रह बना लिया है। तो ये है एक जानकारी, ठीक है। तो ये संपूर्ण जानकारी आपके सामने है और पूरी उम्मीद है कि आपने इसको लिख भी लिया होगा, है ना। अशोक के अभिलेख इसलिए प्राप्त है क्योंकि पत्थर पे हैं। अब पत्थर पे लकीर तो भैया, है ना, लोग कसम खाते हैं कि मेरी जुबान जो है वो पत्थर पे लकीर है, कह दिया तो कह दिया, है ना, तो मैं आऊंगा तो आऊंगा, है ना। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ेंगे तो हम लोग पाएंगे कि जो वैदिक काल है उस पर हम लोग एक विचार बनाने जा रहे हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक चीजें हम लोग समझ सीख लेते हैं, ठीक है। क्या, जैसे मान लीजिए वैदिक काल है, ठीक है, तो संपूर्ण वैदिक काल जो है वो 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व तक जाता है, है ना। ईसवी और ईसा पूर्व हमने कल के लेक्चर में समझा दिया था, ठीक है, तो बार बार रिपीट करने का कोई मतलब नहीं, कल का लेक्चर किसी ने ना देखा हो तो वो देख ले। तो वैदिक काल ये संपूर्ण वैदिक काल का समय है, लेकिन होता क्या है कि हम लोग इसे एक भाग में ना पढ़कर हम लोग दो भागों में पढ़ते हैं। तो एक कहलाता है पूर्व वैदिक काल और एक कहलाता है उत्तर वैदिक काल। ठीक है, पूर्व वैदिक काल जो है इसका समय हो जाएगा 1500 से 1000 ईसा पूर्व, और उत्तर वैदिक काल हो जाएगा 1000 से 600 ईसा पूर्व। बताइए, ये बात भी स्पष्ट हो गई है ना, ये बात भी स्पष्ट हो गई। ठीक, अब प्रश्न उठता है कि हम लोगों ने वैदिक काल को एक अध्याय के रूप में ही क्यों नहीं पढ़ लिया, हमने दो भागों में क्यों तोड़ दिया? आइए उसको समझ लेते हैं। तो दो भागों में इसलिए तोड़ा क्योंकि एक घटना घट गई। ठीक, घटना कब घटी होगी? देखो ये आप अंदाजा लगा सकते हो, है ना। इन दोनों में कॉमन ईयर क्या है? देखो 1000 1000, इसका मतलब यहां पर 1000 आएगा। बोलो हाँ या ना? आएगा। ये जो 1000 है इसमें कोई घटना घटी है। क्या घटी है? देखो 1000 ईसा पूर्व में अतरंजी खेड़ा है ना, एटा, उत्तर प्रदेश। ठीक है, यहां से हमको क्या मिल गया है? यहां से हमको मिल गया है लोहा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो एक समय हो गया लोहे से पहले का और एक समय हो गया लोहे के बाद का। बोलो हाँ या ना? तो क्या अब ये आपके दिमाग में अवधारणा स्पष्ट हो गई है कि वैदिक काल को हम दो भागों में इसलिए नहीं पढ़ते क्योंकि एक भाग है जिसे लोहे का ज्ञान नहीं है, लोहे का ज्ञान नहीं था। ठीक है, और एक है जिसको लोहे का ज्ञान था। सच पूछिए तो ये क्वेश्चन भी परीक्षाओं में आ जाता है, है ना। तो हम लोग अवधारणा स्पष्ट कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, और देखिए उसमें आंसर भी आते जा रहे हैं, क्वेश्चन भी आते जा रहे हैं, आंसर भी आते जा रहे हैं, है ना। खैर वो एक अलग बात हो गई। अब यहां पर देखो ये पूर्व वैदिक काल है, तो पूर्व वैदिक काल की जो समस्त जानकारी है, बात समझना ध्यान से, जो समस्त जानकारी है उसका जो स्रोत है, ठीक है, वो क्या है? वो ऋग्वेद है। क्या है? ऋग्वेद। पूर्व वैदिक काल की ऐसी कोई भी बात हम लोग नहीं कर सकते जो ऋग्वेद में ना हो। हमारी संपूर्ण जानकारियों का जो सोर्स है वो एकमात्र ऋग्वेद है और कुछ नहीं। इस बात को समझ रहे हो कि हमारे पास कुछ भी नहीं है ऋग्वेद के अलावा, ठीक है। अब आई होगी बात समझ में। ऋग्वेद के अलावा पूर्व वैदिक काल की जानकारी हमें किसी अन्य चीज से प्राप्त नहीं होती है, ठीक है। अच्छा, ये बात भी समझ में आ गई, ठीक है। लेकिन आप कहेंगे कि सर वेद तो चार हैं, बाकी तीन कहाँ गए? तो बाकी तीन आपको यहां दिखाई देंगे, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। बोलो, स्पष्ट हुआ? ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया, वेरी गुड, शाबाश, ठीक है। तो एक तो ये आपको ध्यान देनी है चीजें। हम्म, अब ये आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़े, है ना। नोट कर लिया? नोट कर लिया? चलिए अब हम मान लेते हैं आपने नोट कर लिया होगा। अब बढ़ते हैं आगे। देखो हम लोग वैदिक काल की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा आइए देखो इसको मैप पे देख लेते हैं। जैसे हम लोग मैप बना रहे हैं, ठीक है, ये विंध्य है, ठीक है। अमूमन ऐसा हम लोग वैचारिक रूप से स्वीकार कर लेते हैं कि विंध्य के ऊपर वाला जो क्षेत्र है वो उत्तर भारत, नीचे वाला दक्षिण भारत, ठीक है। ऐसा मान लेना इतिहास की समझ को बनाने में आसान थोड़ा कर देता है, ठीक है। तो आइए जरा देखें। देखो अगर हम वैदिक काल की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो वैदिक काल में आप एक शब्द सुनते हैं आर्य, ठीक है, और एक प्रश्न सबसे पहले आपके दिमाग में आ जाता है कि आर्य कौन थे, कहाँ के थे, कहाँ से आए, कैसे आए, है ना, ये सब प्रश्न आते हैं। तो एक जो मेन क्वेश्चन है कि आर्य कहाँ के थे, ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर चूंकि एक नहीं है, अनेक उत्तर है। तो जैसे हम कहें तो आर्य कौन थे, इसका जवाब है जैसे पेंका महोदय हैं, है ना, या हर्ट महोदय हैं, इन्होंने कहा है कि आर्य जर्मनी के थे। कहाँ के थे? जर्मनी के, ठीक है। अच्छा, ये जो कह रहे हैं ना ये लोग, ये लोग इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इन्होंने जो वेदों को पढ़ा उसके आधार पर जो ये शरीर का गठन, वनस्पति, है ना, इन सब का आधार लेकर ये लोग कहते हैं, ठीक है, इस बात को समझना, ठीक है। अब जैसे हमारे बीजी तिलक साहब हैं, ठीक है, ये क्या कहते हैं, ये आर्कटिक क्षेत्र कहते हैं, ये तिलक साहब ने आर्कटिक क्षेत्र कहा, है ना। या इसको और सरल कर लो, और सरल ढंग से लिख लो, उत्तरी ध्रुव, ठीक है, उत्तरी ध्रुव। क्यों? क्योंकि तिलक साहब की बुक है the Arctic home in Vedas, तो उसमें ये कहते हैं कि आर्य उत्तरी ध्रुव से आए थे, ठीक है। एक बड़ा नाम और आप सुनते हो, कौन? स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है। इन्होंने कहा कि आर्य तिब्बत क्षेत्र के थे, है ना। इनकी बहुत ही फेमस पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, है ना। तो ये जो दो बड़े भारतीय नाम हैं, है ना, तो इनको तो आपको मान लीजिए ध्यान रखना ही मतलब जरूरी हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अगले जो महत्वपूर्ण है उनका नाम है अविनाश, अविनाश चंद्र दास। इन्होंने सप्त सैंधव क्षेत्र कहा है या प्रदेश कहा है अविनाश चंद्र दास ने। और बस लास्ट में और एक लिख लेते हैं, मैक्स मूलर, मैक्स मूलर, ठीक है। इन्होंने कहा है कि आर्य मध्य एशिया से आए थे, ठीक है। और ब्रैकेट में इसमें लिख लेना कि फिलहाल ये सर्वमान्य मत है, हालांकि चर्चा आज भी जारी है, है ना, और युद्ध स्तर पे जारी है, हल्की फुल्की जारी नहीं है, ठीक है। तो भारत के संदर्भ में अगर हम कहें तो चर्चा बहुत जोरों शोरों से जारी है कि आर्य कहाँ के थे, इस पर विशेष कार्य चल रहे हैं, ठीक है। खैर फिलहाल आप इतना ध्यान रखिए, ठीक है। अच्छा, अब चूंकि सर्वमान्य मत है मध्य एशिया, ठीक है, सर्वमान्य मत है मध्य एशिया, तो मध्य एशिया से इनको जब हम बुलाएंगे, ठीक है, तो जब ये मध्य एशिया से आएंगे, ठीक, तो ये अपनी प्रारंभिक बसावट करेंगे, नहीं? तो जब ये अपनी प्रारंभिक बसावट करेंगे तो ऋग्वेद, जैसा कि आपसे कहा कि प्रारंभिक जो जानकारी है 500 वर्षों की, वो सारी जानकारी हमको ऋग्वेद से मिलती है। तो उसमें जो प्रारंभिक दौर में जो क्षेत्र हमको बताए गए हैं, जैसे यहाँ यहाँ लिख लो नंबर एक, ठीक है, सबसे पहले आर्य यहाँ बसे, है ना, अभी इसको हम लोग खोलेंगे, ठीक है। फिर नंबर दो यहाँ लिख लो, यहाँ तक फैले। फिर नंबर तीन यहाँ लिख लो और फिर नंबर चार यहाँ लिख लो, यानी कि संपूर्ण उत्तर भारत में फैल गए नंबर चार तक पहुंचते पहुंचते। हम्म लेकिन अगर हम ऋग्वैदिक काल की बात करते हैं, ठीक है, नंबर एक की बात करते हैं, ठीक है, नंबर एक की, ठीक, तो ये जो क्षेत्र है ये कहाँ का क्षेत्र है? तो ये अफगानिस्तान और पंजाब का जो क्षेत्र है वहां पर आर्य सबसे पहले बसे थे। और जब वो बसे थे तो उन्होंने उस जगह को नदियों के माध्यम से निर्धारित किया। नदियों के माध्यम से हम लोग जानते हैं तो यहाँ पर नदियां कौन कौन सी हैं, तो गोमल, सुवास्तु, लिखते जाइएगा, क्रुमु और गोमल, सुवास्तु, क्रुमु, हाँ ये तीन हो गई, ठीक है। एक और है कुभा। इन नदियों के माध्यम से हम ये हल निकाल लेते हैं कि आर्य जो है वो सबसे पहले अफगानिस्तान पंजाब क्षेत्र में बसे थे। गोमल का मतलब गोमती से है, अब ये पंजाब अफगानिस्तान की नदियां हैं। सुवास्तु का मतलब स्वात से है, क्रुमु का मतलब कुर्रम से है, कुभा का मतलब काबुल से है, ठीक है। हम यहाँ नदियां लिखना चाह रहे थे, नदियां यहाँ लिख लेते हैं। ये देखो, अब जो पहला भाग है, ठीक है, इसकी चर्चा कहाँ है? इसकी चर्चा ऋग्वेद में है, ठीक है। तो ऋग्वेद में जो प्रारंभिक नदियों की चर्चा हुई है, ठीक है, तो उन प्रारंभिक नदियों में हम लोग को ये देखने को मिलता है कि आर्य सबसे पहले अफगानिस्तान और पंजाब क्षेत्र में फैले थे और जब वहां ये लोग उन्होंने बसावट की तो हमें ऋग्वेद में इन नदियों के बारे में प्रारंभिक रूप से जानकारी मिलती है। तो हमारा एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, ठीक है। अच्छा, जब ये नंबर एक पर रहे तो इस क्षेत्र को उन्होंने, अच्छा नाम पे हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, तो पहले बताइए यहां तक ये बात समझ में आ गई है ना। अच्छा, उसके बाद आर्य दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर पे आएंगे। तो दूसरे नंबर पे आएंगे तो इस, या इसका मतलब है कि आर्य गंगा यमुना दोआब तक बढ़ाए हैं, गंगा यमुना दोआब तक आगे बढ़ाए हैं। फिर वो यहाँ पर विंध्य, विंध्य तक आगे बढ़ाए हैं और फिर वो पूर्वी भारत तक बढ़ाए। तो एक से लेके चार तक का इनका जो क्रम है, है ना, वो क्रम पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल दोनों को मिलाकर जब हम देखेंगे तो पूरे भारत का, उत्तर भारत का हम आर्यीकरण देखेंगे।
इस बात को जरा और धैर्यपूर्वक समझना, ठीक है, कि ये जो एक नंबर का पॉइंट है ये तो ऋग्वेद में प्रारंभ में नदियों का उल्लेख है, है ना, अफगानिस्तान पंजाब की, ठीक है, वहां तक आर्य फैले हैं, ठीक, उसको सप्त सिंधु भी कहते हैं, अभी हम लोग लिख लेंगे, ठीक है। लेकिन उसके बाद जब हम उत्तर वैदिक काल में जाते हैं तो दो, तीन और चार इनका विस्तार उत्तर वैदिक काल में होता है। यहां पर दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं ध्यान रखने वाली। पहला कि जो एक से चार तक विस्तार हो रहा है ये पूरे वैदिक काल में आर्यों का विस्तार है, पूरे वैदिक काल में आर्यों का विस्तार है। क्या लिखा कि पूरे वैदिक काल में आर्यों का विस्तार है। और दूसरी महत्वपूर्ण चीज आपको क्या नोट करनी है कि आर्य दक्षिण भारत नहीं गए थे। देखो दूसरी बात भी बराबरी से महत्वपूर्ण है, आर्य दक्षिण भारत नहीं गए थे क्योंकि एक, दो, तीन, चार के अलावा हम लोगों ने पांच, छह, सात, आठ नहीं लिखा है। ये बात समझ रहे हो नहीं? इस बात को चलो लिख भी देते हैं, आर्य दक्षिण भारत नहीं गए थे, ठीक है, उसका उस समय जो भी कारण रहा हो। क्लियर है, स्पष्ट है, कोई समस्या नहीं, वेरी गुड, ठीक है, ये बात भी हम लोग को समझ में आ गई। अब जो आपने एक, दो, तीन, चार लिखा है जरा उसको ध्यान दे लो कि जैसे एक नंबर है, जब आर्य एक नंबर पे थे तो उन्होंने उसको ब्रह्मदेश कहा, ठीक है। जब वो दो नंबर तक पहुंचे गंगा यमुना दोआब को, तो उन्होंने उसको ब्रह्मर्षि देश कहा, ठीक। जब तीन नंबर तक उन्होंने अपना विस्तार कर लिया तो उन्होंने मध्य देश कह सकते हैं। और चार नंबर पे जब कंप्लीट हो गया पूरा उत्तर भारत तो वही आर्यावर्त कहलाया। और ये आर्यावर्त इसीलिए भारत का प्राचीन नाम कहा जाता है। यस और नो, है ना? ये इतना लिख लिया, इसमें भी आपके पर्याप्त प्रश्न और उत्तर आपको दिखाई दे रहे हैं। हम्म?
कुछ बच्चों के मन में आ सकता है कि दक्षिण भारत को लेकर, तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि आर्य दक्षिण भारत नहीं गए थे। इसका मतलब ये है कि पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के दौरान वो दक्षिण भारत नहीं गए थे, ठीक है। इसके बाद अगर हम उत्तरोत्तर बढ़ते क्रम में देखें तो तो फिर जाएंगे ही, ठीक है, और गए भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके हम लोग को फिर एविडेंस भी मिलते हैं, जैसे संगम काल, तो संगम काल में ऋषि अगस्त का नाम आपने सुना है, है ना, वो आर्य संस्कृति को उत्तर भारत से दक्षिण भारत ले गए, है ना। तो उत्तर भारत से जो ब्राह्मण हैं वो दक्षिण भारत भी गए थे, है ना, उन्हें वेदमार कहा गया। तो वो हमें एविडेंस बाद में मिलते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आर्य दक्षिण भारत कभी नहीं गए, है ना। तो जो कहा जा रहा है उसको उसी अंदाज में समझिएगा, क्योंकि बार बार कॉन्सेप्चुअल लाइन को रिपीट किया जा रहा है कि ये जो समय है आपका वैदिक काल, इस वैदिक काल में आर्य दक्षिण भारत नहीं गए थे, ठीक है। हाँ, चलिए आगे बढ़ें। चलिए वेरी गुड। तो जैसा कि चलिए नदी वाला जो पोर्शन है उसको हम लोग खत्म कर लेते हैं। तो सप्त सैंधव जो क्षेत्र हम जानते हैं, है ना, जो मुख्य कर्म भूमि आर्यों की बनी, तो सप्त सैंधव प्रदेश की जैसे हम लोग चर्चा करते हैं, तो उससे पहले आ, इस बात को समझ लेते हैं कि नदियों का उल्लेख है ना, तो जरा ध्यान से देखना। तो अगर हम वैदिक संहिताओं की बात करें, ठीक है, वैदिक संहिता है ना, उसमें संपूर्ण वेद आ जाएंगे, है ना, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, संपूर्ण वैदिक संहिता की बात करें तो इसमें इकतीस नदियों का उल्लेख है, ठीक है। कितनी नदियों का उल्लेख है? इकतीस, ठीक। लेकिन अगर हम ऋग्वेद के नदी सूक्त की बात करें, अब यहां ध्यान से लिखना कि ऋग्वेद में एक नदी सूक्त है, ठीक है। इस नदी सूक्त में नदियों की अगर हम बात करें तो इसमें लगभग 21 नदियों का उल्लेख है, ठीक है, कितनी नदियों का उल्लेख है? 21। ठीक है, और वैसे अगर हम ओवरऑल देखें ऋग्वेद में तो ऋग्वेद के ऋग्वेद के नदी सूक्त में 21 नदियों का उल्लेख है, लेकिन अगर हम ऋग्वेद में कुल नदियां देखें, कुल नदियों का उल्लेख बहुत ध्यान से, तो वो 25 है। ये बात समझ में आई? ठीक है, अब यहां पर पहले नदियों के नाम लिख लेते हैं, जैसे जो मुख्य नदियां हैं, जैसे सिंधु सर्वाधिक चर्चा, सर्वाधिक चर्चा वाली नदी सिंधु नदी है। ठीक है, इसके अलावा जो हमें अन्य नदियां मिलती हैं वो हैं वितस्ता, झेलम, अस्किनी, चिनाब, विपासा, ब्यास, पुरुषणी, रावी। ठीक है, पुरुषणी, रावी, और कौन सी बची? शतुद्री, सतलज और सरस्वती, जो अब लुप्त। ठीक है, तो एक तो ये महत्वपूर्ण चर्चा है, है ना।
अब यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बिंदु है, इसे भी बहुत अच्छे से आपको ध्यान रखना है। क्या कि नदी सूक्त से जैसे मान लीजिए प्रश्न बनाता है, ठीक है, तो अगर आप इस तरह से बिंदुवार चीजें लिखे रहेंगे, समझे रहेंगे, तो देखो हम लोगों ने क्या लिखा कि वैदिक संहिता, जो कुल वैदिक संहिता है, जैसे ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, तो उसमें इकतीस नदियों का उल्लेख है। अगर हम ऋग्वेद के नदी सूक्त की बात करते हैं तो उसमें इक्कीस नदियों का उल्लेख है। और अगर हम पूरे ऋग्वेद की बात करते हैं जिसमें दस मंडल हैं, अभी हम लोग जानने वाले हैं थोड़ी देर में, तो उसमें पच्चीस नदियों का उल्लेख है। तो ऋग्वेद में कुल पच्चीस नदियों का उल्लेख है और नदी सूक्त में इक्कीस नदियों का उल्लेख है। और मुख्य बात एक आपको और अच्छी बात याद रखनी है कि ये जो आप नदी सूक्त में इक्कीस नदियों का उल्लेख आप देख रहे हैं, ठीक है, बहुत ध्यान से इस बात को सुनना और समझना कि इस इन इक्कीस नदियों में विपासा यानी कि व्यास, ठीक है, का उल्लेख नहीं है। एक बहुत ही अच्छा प्यारा सा क्वेश्चन है, तो जरा ध्यान से, है ना। इक्कीस नदियों की अगर हम बात करें तो इसमें विपासा का उल्लेख नहीं है। इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, के स्थान पर, के स्थान पर एक अन्य नदी का उल्लेख है। किसका उल्लेख है? तो कश्मीर की, कश्मीर की नदी मरुद विधा का उल्लेख, ठीक है। अब आप इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। तो हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ेंगे तो कुछ और बेसिक चीजें हम लोग समझते हुए आगे बढ़ेंगे। अगर आप चीजों को ध्यानपूर्वक देख रहे हो तो आपको ये समझ में आ जा, आ जाएगा कि किस तरह से प्रश्न बन सकते हैं। और ये भी हम आपको स्पष्ट कर दें, ठीक है, ये भी आपको स्पष्ट कर दें कि यदि हम पिछले पांच वर्षों के पेपरों को देखें, ठीक है, तो पिछले पांच वर्षों में वैदिक काल से प्रश्न नहीं पूछा गया है, लेकिन UPSC IAS की जो परीक्षा है उसकी जो सबसे बड़ी विशेषता है कि वो किसी ट्रेंड पर नहीं चलता है, है ना।
तो जो क्षेत्र, जिन क्षेत्रों से प्रश्न नहीं पूछे गए हैं वो हमारे लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उन अध्यायों से जिनसे प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। तो अब मान लीजिए एक से दो प्रश्न मान लीजिए पूछ लिए उसने, तो हम लोग इस बात के लिए तो नहीं रोक देते किसी टॉपिक को कि नहीं, है ना, इससे क्वेश्चन नहीं आया है, है ना। तो जो भी है आपके सामने सब कुछ है, चूंकि सिलेबस है, अच्छे से सिलेबस को हम लोग को पढ़ना है, समझना है, ठीक है। तो ये बात हमने इसलिए कही क्योंकि जैसे जैसे हम लोग चैप्टर्स में आगे बढ़ते जाएंगे, एक साथ साथ एक जिम्मेदारी हम लोग निभाते जाएंगे, है ना, हम आप मिलकर के जो पिछले वर्षों में अध्याय से प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है, इसलिए हमने ये बात कही। ये भी नोट कर लिया। चलिए अब देखो, इतनी देर में तो उम्मीद है कि आपने नोट कर लिया होगा। हुँ? अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग जरा एक और बेसिक कॉन्सेप्ट को समझते हैं। वो ये जो सात नदियां आपने लिखी थी, है ना, वही सप्त सिंधु क्षेत्र है। अब जरा ध्यान दीजिए कि जैसे हम लोग एक शब्द पढ़ रहे हैं, जैसे वैदिक काल, है ना, तो ये किससे बना है? वेद से, है ना। वेद का मतलब क्या है? ज्ञान, ठीक है। और ये ज्ञान देने वाले कौन है? आर्य। तो जो ज्ञान देता है वो क्या होता है? श्रेष्ठ। तो आर्य का मतलब क्या है? श्रेष्ठ, ठीक है। तो ये तो हम लोग को पता है। अच्छा, जब उन्होंने, जब वो भारत में आते हैं, पंजाब अफगानिस्तान क्षेत्रों में, जिसको हम भारत पाकिस्तान क्षेत्र कह सकते हैं, में रहते हैं, तो उस दौरान इन आर्यों ने कुछ विशेष प्रकार की चीजें हैं जो हमको, जिन जो जिनसे हम परिचित नहीं थे और उन्होंने हमें परिचित कराया, ठीक है। कौन कौन सी चीजें हैं, जैसे, है ना, ध्यान से देखना, ठीक है। देखो, आर्य जब आए तो उन, उन्होंने हमें परिचित कराया किससे? वर्ण व्यवस्था, ठीक है। जब आर्य भारत में आए तो उन्होंने हमें यज्ञवाद से परिचित कराया। ये दो चीजें ऐसी कही जाती हैं जिनको हम लोग आ, वर्तमान भारतीय जो संस्कृति है उसमें हम ऊंचे स्तर पर इसका नाम ले सकते हैं, ठीक है। तो एक तो ये है ऊपर से, अन्य घोड़ों का प्रयोग, युद्ध में रथों का प्रयोग, है ना। देखो, आपने एक शब्द सुना है पहिया, इसको समझ लेना, ठीक है। पहिया, ठीक। पहिया जब लेटा होगा, ठीक है, समझना, ये इसलिए बना रहे हैं क्योंकि पहिया लेटा है, ठीक है। तो यहां पर एक होल कर दिया जाएगा, उसमें डंडा फंसा के इसको घुमाया जाएगा और इससे क्या बनाया जाएगा, इससे बनेंगे मृदभांड, है ना। अर्थात जब पहिया हॉरिजॉन्टल है, हुँ? लेकिन जब इसी पहिए को परपेंडिकुलर खड़ा कर दिया जाएगा और बीच में उसके तीलियां लगा दी जाएंगी, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये पहिया घूमने लगेगा और यही पहिया आज तक घूम रहा है। मानव द्वारा आविष्कार किया गया सबसे महानतम कार्य, इसी को हम गति देने में लगे हैं। कब? नवपाषाण काल, और इसी को आज हम गति देने में लगे हैं। बैलगाड़ी, है ना, cycle, scooter, motorcycle, car, bus, train, है ना, हवाई जहाज, बिन पहिया सब सून। पहियों को गायब कर दोगे एकदम सूनापन आ जाएगा, है ना, जग सूना सूना लगे। तो ये बात भी समझ में आ गई। तो तीली वाले पहिए हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। दाह संस्कार, मतलब व्यवस्थित रूप से चीजें देखने को मिलने लग गई, है ना। देवी देवता है कि नहीं, सोमरस, है ना, ये मूंजवंत पर्वत पर मिलता था। मूंजवंत पर्वत का मतलब समझे, हिमालय। सोमरस, है ना। तो पूर्व वैदिक काल की अगर हम बात करें तो पूर्व वैदिक काल में आ, जो सोमरस है, ठीक है, एक प्रकार से आप उसे मदिरा कह सकते हैं, ठीक है, उसके पान को बुरा नहीं समझा जाता था, है ना। देखिए इस बात को समझिए, उस उसके पान को बुरा नहीं समझते थे। कहने का आशय इस बात से है कि बुरा नहीं मानते हैं क्योंकि प्रारंभिक अवस्था है, इसको इस रूप में भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसको नोट भी कर लीजिए, है ना, फिर आगे हम लोग चर्चा जारी रखेंगे। और किसी प्रकार से मन में क्या क्यों कैसे मत लाइएगा, है ना, क्योंकि अभी क्लास चल रही है, ठीक है। तो जैसे किसी बच्चे के मन में आ रहा हो सर वर्ण व्यवस्था क्या होता है, पहली बार सुनेगा कोई भी तो सीधी सी बात है उसके मन में प्रश्न आएगा, है ना। तो वर्ण व्यवस्था का मतलब वही है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ठीक है। यज्ञवाद तो जान ही रहे हैं, यज्ञ तो खैर घोड़ों का प्रयोग है, युद्ध में रथों का प्रयोग है, दाह संस्कार है, देवी देवता हैं, सोमरस है, ये तमाम प्रकार की चीजें जो हैं उन्होंने हमको परिचित कराया, ठीक है। और इसके साथ साथ उन्होंने एक महत्वपूर्ण, अच्छा इसको रफ कर दें, ये आप बना लेना, है ना, जब पहिया खड़ा हो जाएगा ना तो ये भागना शुरू कर देगा, है ना, भागो रे भैया भागो। तो आज आप देखते हैं कि मनुष्य केवल एक काम करने में लगा है, भागने में, है ना, पता नहीं कहां पहुंचना है। <laughs> अब कोई पूछता ही नहीं, नहीं हम तो कहते भैया आराम से बैठो <laughs> रेस्ट करो, कहीं जाने की जरूरत नहीं। हम्म? अच्छा, यहीं पे जैसे एक अत्यंत महत्वपूर्ण जो हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ऋग्वेद, ऋग्वेद है ना। ऋग्वेद पे अगर हम लोग देखें तो ऋग्वेद का मतलब क्या है कि इसमें दस मंडल है। ऋग्वेद में मंडलों की संख्या कितनी है? दस, है ना। इन दस मंडलों में बहुत ध्यान से लिखना, दो से सात मंडल सर्व प्राचीन है, मतलब सबसे प्राचीन है, है ना। इसका मतलब कि एक, नौ, दस जो मंडल हैं इनको बाद में जोड़ा गया, है ना। इस बात को गंभीरता से सुनिए भी और समझिए भी, है ना। तो ऋग्वेद के प्राचीन मंडल किसे कहा जाता है, इस प्रकार से प्रश्न परीक्षाओं में बन सकता है। तो प्राचीन मंडल कौन से हैं? तो दो से सात। ये बात समझ में आ गई अच्छे से, ठीक है। चलिए, अच्छा, दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है? जैसे दस मंडल हो गए। अच्छा, दूसरी महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी है कि ऋग्वेद में जो सूक्त हैं, ठीक है, ऋग्वेद में सूक्त, सूक्तों की संख्या कितनी है? एक हजार अट्ठाईस, ठीक है। इसमें से ग्यारह सूक्त ऐसे हैं जिनको बाल बालखिल्य सूक्त कहा जाता है, है ना। बालखिल्य का अब जैसे मान लो धार्मिक, अगर हम धार्मिक रूप से अगर हम लोग चर्चा करें उस पर तर्क नहीं होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। धर्म में तर्क नहीं होता। तो धार्मिक रूप से यदि हम देखें तो बालखिल्य सूक्त में आशय इस बात से है कि ग्यारह छोटे छोटे ऋषि थे, छोटे, है ना, बालक रूप में ऋषि, उनके द्वारा रचना की गई थी। तो ये धार्मिक विवरण है। तो अगर हम देखें तो एक हज़ार सत्रह प्लस ग्यारह तो कुल एक एक हज़ार अट्ठाईस, तो कुल एक हज़ार अट्ठाईस हैं जिनको हम दो भागों में लिख सकते हैं कि एक हज़ार सत्रह प्लस ग्यारह सूक्त, है ना। और अगर हम मंत्रों की बात करें, है ना, मंत्रों को समायोजित करके ही सूक्त बनते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। जैसे लिपि और भाषा होती है ना, जैसे लिपि और भाषा, ठीक वही संबंध सूक्त और मंत्रों में है। जैसे मान लीजिए कोई सूक्त है, ठीक, ये कहा जा रहा है कि ये सूक्त अग्नि को समर्पित है, ठीक है, तो उस सूक्त में मंत्रों की एक संख्या होगी, कोई निर्धारित संख्या नहीं होती है, दो मंत्र भी हो सकते हैं, चार मंत्र भी हो सकते हैं, आठ मंत्र भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मंत्रों की संख्या होगी और वो सूक्त जो है वो समर्पित होगा किसी ना किसी देवता को। तो अगर सूत्र है तो वो किसी ना किसी देवता को तो समर्पित होगा ही, ठीक है। ये सब बातें केवल सुनने के लिए है ना, नोट नहीं करना है, ये आपकी समझ के लिए है, ठीक है। तो सूक्त और मंत्र में अगर आपके मन में दुविधा आ रही हो तो मंत्रों का को समायोजित करने का कार्य सूक्त करते हैं।
तो मंत्रों की संख्या कितनी है? दस हजार पाँच सौ अस्सी, है ना। जिस तरह से लिपि में अक्षर कम और भाषा में ज्यादा होते हैं, है ना, लिपि में कम और भाषा में ज्यादा, उसी तरह से सूक्त की संख्या कम है, मंत्रों की संख्या सीधी सी बात है ज्यादा होगी, क्योंकि एक सूक्त में एक से अधिक मंत्र तो होंगे ही, है ना, एक अनुमान में हम लोग लगा सकते हैं। तो मंत्रों की संख्या दस हजार पाँच सौ अस्सी है, ठीक है। अच्छा, और, और क्या इसमें कह सकते हैं? अब देखो हम लोग को दस मंडल लिखने हैं, है ना, हम लोग दस मंडल को लिखने जा रहे हैं। बहुत ही तसल्ली से ध्यानपूर्वक लिखिएगा, क्योंकि उन मंडलों से कुछ विशेष जानकारियां निकल के सामने आएंगी जो आपकी परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण होंगी। क्लियर है? तो फिलहाल तो इतना ठीक है, है ना। हाँ, और हाँ, इनके संकलन, संकलनकर्ता के रूप में हम किनका नाम लिखते हैं? वेद व्यास, है ना। द्वैपायन ऋषि भी कहा जाता है, ठीक है। ये इनको हम लोग लिखते हैं, कृष्ण द्वैपायन, है ना, महर्षि कृष्ण द्वैपायन या वेद व्यास, ठीक है। अब देखो हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और ये तो आपने लिख ही लिया होगा, ठीक है। अब हम लोग दस मंडलों की जरा चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। अच्छे से एक एक मंडल बहुत ही स्पष्ट ढंग से लिखना। ऋग्वेद के दस मंडल, ठीक है। अच्छा, तो इसमें हम लोग चलो लिख देते हैं, है ना। तो प्रथम, ठीक है। अब जैसे हम लोग प्रथम मंडल की बात करें तो हमारे मन में क्या आएगा कि पहला मंडल किसने लिखा? तो दीर्घतमा और अंगिरा, इनको श्रेय दिया जाता है पहले मंडल की रचना का, दीर्घतमा और अंगिरा, ठीक है। और ये पहला मंडल है तो जरा सा जल्दी से बताइए सोच के कि ये प्राचीन है कि नया, बिना देखे, बिना देखे। बिल्कुल सही, नया, है ना, क्योंकि प्राचीन कौन से हैं? दो से सात, है ना। बार बार मन में बोलेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये देखो आ गया पुराना, है ना, ये पुराना आ गया दूसरा, है ना। तो दूसरे के जो मंडल के रचनाकार हैं वो हैं गृत्समद, गृत्समद ऋषि, ठीक है, गृत्समद। तीसरा जो मंडल है, मेरे साथ साथ लिखते, लिखते चलिएगा, ठीक है, क्योंकि हम पेज पलट देंगे, क्योंकि कुछ मंडलों में आगे भी लिखेंगे, है ना। तीसरा विश्वामित्र, ठीक है, तीसरा हो गया, लिख लिया। अच्छा, इसी मंडल में आप क्या लिखते हैं? इसमें गायत्री मंत्र की चर्चा। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, हम्म, अच्छे से लिखना, ठीक। अच्छा, चौथे मंडल की अगर हम बात करें, चौथा मंडल, तो चौ, चौथा मंडल लिखा है वामदेव ने, ठीक है, साथ साथ लिखना वामदेव ने। इसमें क्या महत्वपूर्ण जानकारी हमको मिल रही है, तो इसमें लिखो ब्रैकेट में, ठीक है, साथ साथ लिखना, कृषि संबंधी प्रक्रिया का वर्णन, ठीक है, हाँ, ठीक। पांचवा, ठीक है, पांचवें के हैं ऋषि अत्रि, है ना, क्या लिखा है? अत्रि, ठीक है, ठीक। इसमें क्या है? इसमें अग्नि और घोड़ा का महिमा मंडन किया गया है।
ठीक है, अब इसमें हम लोग कुछ भी हेर फेर नहीं कर सकते हैं, जो है सो है, है ना। पांच को यहां तक लिख लो, ठीक है। अब हम पेज टर्न करेंगे, पेज टर्न कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, छठा भारद्वाज, ठीक है। उसके बाद है सातवां, सातवां सातवां देखो महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि इसमें एक तो वशिष्ठ है, ठीक है, और अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न यहां से निकल के आ रहा है कि दस राज्य युद्ध का वर्णन, ठीक है। हम्म, अब देखो यहां पर समझना बात को कि एक नया शब्द आ गया है दसराग युद्ध, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा इसको समझ लें दसराग युद्ध को। नेक्स्ट पेज पे, इस पेज पे भी समझ सकते हैं अगर आप लोग सहयोग करें, है ना, कि कोई चीज आती जाएगी तो उसको समझते चले ना, तो ज्यादा बेटर होगा, नहीं तो कंफ्यूजन दिमाग में बना रहेगा, है ना। आगे पढ़ते जा रहे हो कंफ्यूजन बना है। देखो दस राग युद्ध, इसके बारे में कुछ बेसिक चीजें हैं, उनको बहुत ध्यान से। कहाँ उल्लेख है? सातवें में, है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये युद्ध कहाँ हुआ था? तो पुरुषणी नदी के तट पे। नोट करना, पुरुषणी यानी कि जो आज वर्तमान में रावी नदी है, पुरुषणी तट पर हुआ, ठीक है, पहला महत्वपूर्ण, ठीक है। दूसरा महत्वपूर्ण कि क्यों हुआ, हुँ? उस क्यों का जवाब ले लो। हुँ? तो क्यों का जवाब यह है कि एक भरत जन था, है ना, इसके भरत जन, इसके जो राजा हैं वो थे सुदास, महिदास के पुत्र, है ना, महिदास के पुत्र थे ये राजा सुदास, ठीक है। और इनका जो कबीला था उस कबीले का नाम था त्रत्सु, त्रत्सु कबीला। और इन्होंने किया क्या था, इनके पुरोहित थे विश्वामित्र, और इन्होंने विश्वामित्र को हटा के वशिष्ठ को अपना पुरोहित बना लिया था, है ना। तो इनको हटा के वशिष्ठ को अपना पुरोहित बना लिया। यह है युद्ध का मूल कारण, ठीक है। अब सुनना ध्यान से कि हुआ क्या। हुआ ये कि जब ये हुआ तो जो विश्वामित्र साहब हैं, जो विश्वामित्र साहब हैं, इन्होंने क्या किया, इन्होंने आशीर्वाद दिया, हुँ? इन्होंने दस राजाओं का संघ बनाया, ठीक है, दस राजाओं का संघ बनाया। अब ध्यान से देखना, अनु, द्रहु, यदु, तुर्वस और पुरु, है ना, ये सबसे शक्तिशाली जन था पुरु। और बहुत अच्छे से ध्यान रखना, ये जो पांच हैं, ठीक है, इनको पंचजन भी कहा जाता है, ठीक है।
ये प्रश्न यदि परीक्षा में पूछता है तो परीक्षा में पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन पंचजन में शामिल नहीं है। ठीक है, तो आपको ये बहुत फायदा देगा, है ना। तो याद भी हो जाएगा अगर आप बार बार मन में रिपीट करेंगे तो, अगर आप अभी रिपीट करेंगे तो अभी याद हो जाएगा। ठीक है, अनुद्रहु यदु तुर्वस पुरु और अलीन, अलीन पक्त। देखो हमारे साथ साथ लिखोगे तो लेखन से जुड़ी समस्या भी आपको नहीं होगी अगर बाई चांस हो रही है। अलीन पक्त भलानस शिव विषाणिनी, विषाणिन भी कहा जाता है लेकिन विषाणिनी। ये तो देखो प्लस है ना, प्लस ये पांच जन है, है ना, तो इनको आर्य और इनको अनार्य कहा जाता है। ठीक है, तो अब यहां पर एक और बहुत ही अच्छा प्रश्न आपका, आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो दस राग युद्ध है, है ना, तो अमूमन दिमाग में दो भ्रम पैदा हो जाते हैं। पहला कि ये दस राजाओं का युद्ध था, है ना, ये बिल्कुल गलत सोच है। और दूसरा कि ये आर्य अनार्यों के बीच संघर्ष था, ये भी गलत सोच है। ये दोनों जो सोच है ये गलत है। अब इन दोनों को सही कर लो, क्या कि दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में आर्य अनार्य शामिल थे, दोनों पक्षों में आर्य अनार्य शामिल थे, है ना। यहां पर बनाओ एक बढ़िया सा ब्रैकेट, ठीक है, और यहां लिखो, है ना, अच्छे से लिखना। क्या लिखोगे कि युद्ध में लगभग तीस राजाओं ने हिस्सा लिया था। अब बताओ, ये बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया है ना? अब एकदम स्पष्ट है, अब तो कोई समस्या ही नहीं है ना, समाधान हो गया। तो दस राग युद्ध जो है ये पुरुषणी रावी नदी के, चलो हम भी देख लेते हैं, कुछ छूट तो नहीं रहा। दस राग युद्ध जो है ये पुरुषणी रावी नदी के तट पर लड़ा गया है, ठीक है। और भरतजन, राजा सुदास, कबीला त्रित्सु, विश्वामित्र, हाँ हाँ बिल्कुल छूट रहा है। देखो, इसी समय विश्वामित्र ने विश्व प्रसिद्ध मंत्र की रचना की थी जिसका नाम है गायत्री मंत्र, है ना। इस मंत्र को सावित्री मंत्र भी कहा जाता है, है ना। और यह जो मंत्र है वो सूर्य को समर्पित है, है ना। इसीलिए आपने अगर देखा हो या महसूस किया हो कि अमूमन हिंदू धर्म में पूजा पाठ के लिए कहा जाता है कि सूर्य को जल चढ़ाते समय गायत्री मंत्र का पाठ करिए, है ना। तो वही जो हम लोग जानते हैं, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा ओम। तो ये आप में भी, आप में से भी कई बच्चों को है ना याद होगा। हुँ? तो खैर, धार्मिक मुद्दे पर बिल्कुल किसी प्रकार की चर्चा नहीं, क्योंकि देखो हम लोगों ने कल एक बहुत अच्छी बात सीखी थी कि हम लोग इतिहास पढ़ रहे हैं, है ना। हम लोग ऐसी कोई बात नहीं करेंगे जिसका पुख्ता प्रमाण ना हो, है ना, क्योंकि इतिहास प्रमाणों पर आधारित है, तथ्यों पर आधारित है, साक्ष्यों पर आधारित है। बिना साक्ष्य के हम इतिहास की बात नहीं कर सकते, है ना। वो चीजें इतिहास में हैं ही नहीं, वो चीजें इतिहास में शामिल नहीं हैं जिनके साक्ष्य नहीं है। लिखा हवा में कोई भी बात लिख दी जाए, आप क्या कहेंगे, है ना। हमें साक्ष्य चाहिए, है ना। तो साक्ष्यों के आधार पर हम जब चलते हैं तो हम कहते हैं कि हम इतिहास पढ़ रहे हैं, ठीक। ये भी स्पष्ट हो गया, है ना। अब तो कुछ बचा नहीं, है ना। और सातवें में इसकी चर्चा है, ठीक है, ये भी हो गया दसरा युद्ध, हाँ ठीक है। और दोनों पक्षों में आर्य अनार्य शामिल थे, है ना। ये सब महत्वपूर्ण है, स्टार पॉइंट है, ठीक है। इनको आप तभी ध्यान रख पाएंगे जब रिवीजन मोड में रहेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं।
आ, सात हो गए, ठीक है, आठवां, है ना भैया। सबसे प्राचीन जो मंडल हैं वो कहां तक है? दो से सात तक, आठवां आ गया, ठीक है। आठवें मंडल के बारे में हम लोग क्या लिखेंगे कि इसको कण्व ऋषि द्वारा, और देखो इसमें अनार्यों, अनार्यों का उल्लेख, अनार्यों का उल्लेख है, जिन्हें दास, दस्यु, है ना, नामों से जानते हैं, ठीक है। ये बात भी स्पष्ट हो गई। अच्छा, अब जरा ध्यान से समझना, ठीक है, कि जब आर्य भारत में आए, और अगर आर्य का मतलब होता है श्रेष्ठ, तो इसका मतलब ये हुआ कि अनार्य अश्रेष्ठ। हाँ बिल्कुल, आप बात समझिए, मतलब उन्होंने बोला कि मैं श्रेष्ठ और तुम अश्रेष्ठ, भाई बुरा लगेगा, लगेगा। हम्म अच्छा, और उन्होंने अनार्यों को अश्रेष्ठ इसलिए कहा क्योंकि वो अनार्यों को कहते थे मृगवाच, मतलब बुरी भाषा बोलने वाला, अदेवयु, देवताओं की पूजा ना करने वाला। तो इस प्रकार के शब्दों को वो अनार्यों के लिए प्रयोग करते थे, बुरी भाषा बोलने वाला, देवताओं की पूजा ना करने वाला, अर्थात जो वो कर रहे हैं वही सही भी है और श्रेष्ठ भी है, ये उनका मानना था, है ना। अच्छा, अंग्रेजों को ये इतिहास लिखने में कितनी मजा आई होगी, क्योंकि जब हम लोग इस तरह की बात करते हैं तो बेहतरीन हमारे मन में एक शक पैदा होता है कि यही सब चीजें तो अंग्रेजों ने अपने बारे में भी लिखी हैं, है ना, कि हम ईसाई हम श्रेष्ठ, हम्म, तुम्हारा देश सपेरों का देश है ना, तुमको हम सभ्य बनाने आए हैं। जिस तरह से आर्यों ने अनार्यों को सभ्य बनाया, उसी तरह से अंग्रेज भारतीयों को सभ्य बनाने आए हैं। वो कहीं ना कहीं ये माइंड गेम था, इसको आप ध्यान रखना है ना, क्योंकि मन में बात आई तो हमने बोला, है ना, तो इस बात को जरा साइड में कहीं लिख लेना। क्लियर है? अच्छा, क्या हो गया, आठ हो गए ना, नौ। पवमान अंगिरा नौवें के रचयिता है। नौवां देखिए मंडल आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि इसमें दो बहुत ही प्यारी बातें हम लोग को जानने को मिलती हैं। क्या, और उससे एक हमारा कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है, है ना। क्या, हाँ देखो, पहली महत्वपूर्ण बात है कि इसी में उल्लेख हुआ है, एक बेहतरीन हमें स्टेटमेंट मिलता है कि मैं, मैं कवि हूं, मेरे पिता वैद्य हैं, मेरी मां आटा पीसने वाली है, फिर भी हम एक छत के नीचे या एक ही घर में, है ना, सेंस पकड़ना, रहते हैं। शाबाश, ठीक है। तो इसका नौवां जो मंडल है उसका, उसमें ये उल्लेख हुआ है कि मैं कवि हूं, मेरे पिता वैद्य हैं, मेरी माँ आटा पीसने वाली। इससे क्या आशय निकल रहा है? इससे आशय ये निकल रहा है कि आर्यों ने जो वर्ण व्यवस्था दी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, हम्म, तो उन व्यवस्थाओं में पूर्व वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में, ये सब ऋग्वेद का विवरण है, है ना। तो इससे ये स्पष्ट हो रहा है कि समाज में दबाव नहीं है, है ना। वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित नहीं है कि मतलब कि आप जिस वर्ण में जन्म ले रहे हैं जरूरी नहीं है कि आप वही कर्म करें, है ना। अर्थात कि कर्म आपका जो है वो वर्ण निर्धारित नहीं कर रहा है। आप कोई भी कर्म कर सकते हैं, आपका वर्ण कोई भी हो, है ना। तो कहीं ना कहीं हमें यहां पर एक उदारवादी मंतव्य देखने को मिलते हैं। स्पष्ट है, ये बात समझ में आ गई, ठीक है, अच्छे से, है ना। साथ ही साथ जो नौवां मंडल है ये सोम देवता को समर्पित है ना। इस तरह के प्रश्न आप देखते होंगे, तमाम परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सोम देवता को समर्पित है, ठीक है। चलिए दसवां लिख लेते हैं, अंतिम बचा दसवां मंडल, ठीक है। अच्छा, इस मंडल की जो, इस मंडल को नाम दिया गया है, ठीक है, इसमें किसी ऋषि का नाम ना होके इसको नाम दिया गया है क्षुद्र सूक्तीय। इसे क्षुद्र सूक्तीय और महासूक्तीय कहा गया है, ठीक है। दसवें मंडल को क्षुद्र सूक्तीय और महासूक्तीय, क्योंकि ये बाद में जोड़ा गया है, ठीक है। अच्छा, बाद में जोड़ा गया है और यही वो मंडल है जिसमें शूद्र शब्द का पहली बार उल्लेख। समझ में आ रहा है प्यारे बच्चों? हम्म, शूद्र शब्द का पहली बार उल्लेख हुआ है, ठीक है। अब यहां पर शूद्र शब्द का अगर पहली बार उल्लेख हो रहा है, है ना, और वो भी दसवें मंडल में, तो इसका मतलब है कि शूद्र शब्द का प्रयोग बहुत बाद में हुआ है, है ना। तो पहले क्या हुआ है, तो यहां पर नोट करके ध्यान रखना कि जो वर्ण व्यवस्था है उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे कि ये जो समूह है इसकी पहले चर्चा है। तो जब आर्यों ने वर्ण व्यवस्था को शुरू किया था तो उस समय हमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य ही दिखाई देते थे। अगर हम 1500 ईसा पूर्व की बात करें, 1400 ईसा पूर्व की बात करें, 1300 ईसा पूर्व की बात करें, हम्म, तो ये लगभग ऋग्वैदिक काल के अंत, जैसे ही ऋग्वैदिक काल समाप्त होने की स्थिति में पहुंचता है, तब हम लोग वर्ण व्यवस्था जैसे शब्दों को सुनते हैं, पाते हैं। ये बात समझ में आई? वेरी गुड, शाबाश, बहुत होशियार बच्चे हो गए हैं, शाबाश, है ना। समझ में आ रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा, अब यहीं पे ध्यान रखना कि 10वें मंडल में ही आप सुनते हैं ना वसुधैव कुटुंबकम, है ना, तो वसुधैव कुटुंबकम यहीं से उठाया गया है, या संपूर्ण वसुधा को, संपूर्ण पृथ्वी को एक कुटुंब के रूप में, है ना, एक ही घर के रूप में व्याख्यायित किया गया है। कितनी सुंदर बात है, है ना। और इसमें बहुदेववाद के हमको दर्शन होते हैं। ये सब 10वें विवरण है, ठीक है। अब बताइए, किसी बच्चे को ये तो समस्या नहीं है ना कि देखो, अब इस तरह से अगर आप चीजों को मैनेज करने का मतलब अगर प्रयास करेंगे तो निश्चित तौर पर ऐसा है कि हम ये कह सकते हैं कि हम चीज़ों को सुन भी रहे हैं, समझ भी रहे हैं और उनके बारे में हमारे मन में एक अच्छे से विचार भी बन रहे हैं, है ना। देखो, तो इसको आपने नोट कर लिया होगा, हम्म, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो, आगे बढ़ेंगे तो जरा देख लेते हैं कि अगर हम लोग एक शब्द लिख रहे हैं ऋग्वैदिक समाज, नहीं, तो आइए ऋग्वैदिक समाज की कुछ विशेषताओं पर हम लोग हम लोग विशेषताएं लिख भी लेते हैं और उन पर चर्चाएं भी कर लेते हैं, तो ध्यान बनी रहेंगी हमारे मन में, है ना। तो सबसे पहली और महत्वपूर्ण चीज क्या है? यह है।
कबीलाई समाज था, है ना। और आर्यों को किसी वर्ण या जाति, मतलब जाति से जुड़े हुए शब्द के रूप में आर्य शब्द को नहीं देखते हैं, बल्कि उसे भाषाई रूप से उसे लिया जाता है। आर्य शब्द को भारोपीय भाषा का शब्द माना जाता है। तो जाति सूचक नहीं है आर्य, बल्कि भाषाई सूचक है, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। कबीलाई समाज था यह समाज पितृ सत्तात्मक पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, है ना। पितृसत्तात्मक, यह समाज पितृसत्तात्मक था, ठीक है। अच्छा, पितृसत्तात्मक का आप कैसे इसको, तो जब हमें ये पढ़ने सुनने देखने को मिलता है कि जो पुरुषों से संबंधित बातचीत है वो हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। जैसे देवी देवताओं की बात करें तो देवता ज़्यादा देखने को मिलते हैं, देवियां कम देखने को मिलती हैं, है ना। यौधिक कर्म में निश्चित तौर पर पुरुष ही आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते होंगे, क्योंकि पुत्र प्राप्ति को लेकर एक अप्रोच दिखाई देती है। तो इन सब आधारों पे हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, और दो समूह दिखते हैं, एक आर्य और दूसरे अनार्य, ठीक है, एक आर्य दूसरे अनार्य, है ना। और किसी प्रकार का, जैसे अभी हम लोगों ने, मैं कवि हूं, मेरे पिता वैद्य हैं, तो ये जो स्टेटमेंट हम लोगों ने लिया ये भी सामाजिक जीवन से जुड़ा हुआ स्टेटमेंट है, क्योंकि माता पिता, भाई बहन, कोई किसी भी व्यवसाय को अपना सकता है, मतलब किसी प्रकार की रोक टोक नहीं है, जैसे उत्तर वैदिक काल में हो गया था। इसको ऐसे लिंक करके समझ लो। जैसे उत्तर वैदिक काल में अगर कोई ब्राह्मण है, मतलब कोई ब्राह्मण वर्ण में जन्म ले रहा है, ठीक है, तो जन्म आधारित, मतलब जन्म आपने ब्राह्मण में ले लिया तो आप ब्राह्मण कर्म करेंगे, क्षत्रिय में जन्म ले लिया क्षत्रिय कर्म ही करेंगे। तो धीरे धीरे यही चीजें जटिल होती चली गई, है ना। ऐसा नहीं है कि जटिल होने पर लोगों ने फॉलो भी किया, है ना। तो ये दिमाग में मत रखिएगा, इससे समाज में गुस्सा आया और लोगों ने इसके विरोध में भी काम किए, है ना। वो आगे क्रम में हम लोग देखेंगे, ठीक है। अच्छा, समाज में एक अत्यंत महत्वपूर्ण शब्द प्रयोग किया जाता है और इनकी दशा को लेकर हमेशा चर्चा का विषय रहता है। तो अगर हम ऋग्वैदिक कालीन समाज की बात कर रहे हैं तो स्त्रियों की दशा जो है क्या लिखेंगे, बहुत अच्छी थी। यस, इसमें कोई दो राय नहीं है, है ना, क्योंकि अन्य कालों की तुलना से अगर हम अन्य कालों से तुलना करें तो भैया बहुत अच्छी नहीं बल्कि बहुत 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 अच्छी कहा जाएगा, ठीक है। अच्छा, क्यों अच्छी थी उसके भी हमारे पास कारण होने चाहिए। तो इनके पास शिक्षा का अधिकार था, है ना, राजनीति में भाग लेती थी, है ना, और राजनीति में भाग लेती थी। हम्म विधत सभा, इसको भी हम लोग पढ़ेंगे। विधत सभा में इनकी उपस्थिति थी, है ना। बहुपतित्व विवाह होता था, मतलब स्त्रियां भी कई विवाह कर सकती थीं, बहुपतित्व विवाह होता था। और विवाह यौवनारंभ के बाद होता था, है ना। जब कहते नहीं है लड़का लड़की, जवान लड़का लड़की, है ना, तो वो उन स्थितियों में विवाह होते थे, क्योंकि उन, उस समय जो मूल उद्देश्य था उनको ये लग रहा था कि हमें ज़्यादा हाथ चाहिए ना, क्योंकि कोई भी जन हो, ठीक है, अभी हम लोग समझेंगे, तो सब यही चाहेंगे कि अधिक से अधिक संख्या बल हो, है ना, क्योंकि संख्या से ही मुख्य मूल रूप से बल बनता था, है ना, कि हो गए एक, हो गई संख्या ज्यादा, है ना, आ गई हिम्मत, ठीक है। <laughs> तो इस प्रकार की कि भाई अगर युद्ध करने जा रहे हैं, है ना, तो राजा के पीछे <laughs> अगर दस बारह दस बारह ही लोग हैं, हैं? <laughs> तो रा, राजा का युद्ध में मन लगेगा? <laughs> वो, वो यही सोचेगा कि अगर सामने पचास साठ लोग आ गए, <laughs> ठीक है, तो बहुत हालत खराब होने वाली है। हुँ? तो वो दब कहेगा नहीं कि यार तुम लोग क्या कर रहे हो भाई, हैं, संख्या बल चाहिए भाई, ठीक है। और युद्ध में चूंकि पुरुष भाग ले रहे हैं मुख्य रूप से, तो पुत्र प्राप्ति के लिए जो विचार हैं वो करते थे, तो उस समय तो पुत्र प्राप्ति का विचार तो समझ में आता है। आज कौन से युद्ध चल रहे हैं जिसपे पुत्र प्राप्ति के लेके भ्रम रहता है लोगों में, कुछ लोगों में, है ना। दुनिया बहुत आगे निकल गई है, है ना। तो हम लोग को अब सोचिए कि जो पुत्र प्राप्ति की आशा कर रहा है वो कितना पुराना सोच रहा है, है ना। तो विचार जो होता है ना, वो विचार काल विशेष पर निर्भर करता है। एक विचार सर्वकालिक नहीं हो सकता। अगर होता है तो फिर वो विचार नहीं होता, फिर वो सिद्धांत होता है, है ना। अब न्यूटन के ऊपर सेब गिरा, गुरुत्वाकर्षण उन्होंने एक विचार दिया, अब वो सर्वकालिक सिद्ध विचार है, है ना। तो अब ऐसा नहीं है कि आप धरती के किसी कोने पे जाएं ये देखने के लिए यहाँ पे चीज गिर रही है कि नहीं है। <laughs> न्यूटन साहब के विचार को हमें खंडित करना है, है? पूरा पता लगा पूरी दुनिया दौड़ रहे हैं, यहाँ बॉल गिराई फिर वहां बॉल गिराई, है ना। तो विचार जब सर्वमान्य हो जाता है तो फिर उसे हम विचार थोड़ी, सिद्धांत हो गया, है ना। इस समय पुत्र प्राप्ति एक विचार है, हुँ? लेकिन यहां पर यह भी आपको ध्यान रखना होगा स्त्रियों के संदर्भ में कि संपत्ति का अधिकार नहीं है, संपत्ति का अधिकार नहीं था, है ना। तो संपत्ति के अधिकार नहीं था तो उस पर कोई बहुत बड़ी समस्या भी नहीं थी, हुँ? क्योंकि अगर हम इतनी पुरानी बात कर रहे हैं तो स्त्री को ऐसा तो नहीं है कि एक स्त्री इस बात की डिमांड कर रही हो कि पिता से या पति से कि एक अलग जगह चलो, वहां पे घर बनाओ, ये वो, तो उस प्रकार की सोच ही नहीं थी। तो स्त्री अगर रहेगी तो पिता के घर में या पति के घर में, तो जब घर ही में रहना है तो जो पिता की संपत्ति है वो बिटिया की संपत्ति जब तक पिता के यहाँ है, उसके बाद जब पति के यहाँ चली गई तो जो पति की संपत्ति वो पत्नी की संपत्ति। इस पर गुप्त काल में जब स्मृति ग्रंथ लिखे गए हैं तो इस पर नियम कानून उस समय बहुत ज्यादा बने हैं, ठीक है। जैसे हम जीमूत वाहन का नाम सुनते हैं या विज्ञानेश्वर का नाम सुनते हैं, तो संपत्ति के बंटवारे को लेकर या इस प्रकार की चीजें हमें उस समय पढ़ने में आती हैं, ठीक है। तो संपत्ति का अधिकार नहीं था तो ये बहुत बड़ी समस्या वाली बात नहीं है। लेकिन एक और यहाँ पर ग्रे एरिया है, उस ग्रे एरिया को जरा समझना कि नियोग प्रथा थी।
ठीक है, नियोग प्रथा से यहां पर प्यारे बच्चों आशय है कि सपिंड व्यक्ति से संतान उत्पन्न करना जब पति मृत हो और महिला, महिला ना लिखो, पत्नी लिख दो, और पत्नी निसंतान हो, है ना। समस्या तभी पैदा होती है जब हम काल विशेष को ध्यान में रखकर विचार नहीं करते, है ना। अब इस चल रहे हैं वर्तमान विचार दिमाग में, इस तरह की बातें पढ़ रहे हैं, तो क्या है कि एकदम से हेट, है ना। धैर्य से, आराम से इन चीजों को सुना करो, समझा करो, सीखने का प्रयास किया करो, और उस समय के हिसाब पे आप अपने आप को वहीं रख के देख लो, है ना। तब इन चीजों को आप समझिए कि वहां पर इतनी ज्यादा डिमांड है मेल की, पुत्र की, कि वो चीज उनके वंश के, जन के जीने मरने की स्थिति है भाई। कोई भी बड़ा जन आके रौंद के निकल जाएगा, क्या कर लीजिएगा। तो इसको एक आवश्यकता के रूप में देखिए, मतलब एक आवश्यकता के रूप में भी देखिए, मतलब केवल एक ही निगाह नहीं, कई निगाह रखिए, उसमें क्या है। कई तरह से हम चीजों को सुनते हैं, समझते हैं। जैन धर्म की माने तो <laughs> सात सात तरीके से हम लोग चीजों को व्याख्या कर सकते हैं, है ना। स्यात है, स्यात नहीं है, ठीक है। तो नियोग प्रथा विद्यमान थी। निश्चित तौर पर वर्तमान समय में हम इसको, हमने शुरुआती ग्रे एरिया से कही थी, तो कहीं ना कहीं इसको हम महिलाओं के अधिकारों को लेकर उचित नहीं ठहराते हैं। अब तत्कालीन सामाजिक और पारिवारिक जो मूल विशेषताएं थीं उनके बारे में तो नहीं हम लोग कुछ कह सकते, क्योंकि लिखा हुआ नहीं मिला है ना, वो किस तरह से।
परिवार और समाज के बारे में उनकी सोच क्या थी, है ना। लेकिन फिलहाल इस, इसको तो हम लोग ग्रे एरिया के रूप में देखते ही हैं, तो, तो एक विचार तो ये रहता ही है। तो इस तरह से कहीं हमें चीज़ों को देखना है, है ना। और एक और महत्वपूर्ण शब्द है कि जैसे मान लो कि अगर नियोग प्रथा से संतान उत्पन्न हो रही है, ठीक है, तो इससे मान लीजिए जो संतान पैदा हो रही है, ठीक है, उस संतान को कहते क्या थे, तो उस संतान को क्षेत्रज कहा जाता था। ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत पढ़ चुके हो, है ना। तो जब कोई चीज बहुत ज्यादा पढ़ लेते हो तो फिर उसके एक स्टेप आगे का भी ध्यान रखा करो, है ना, क्योंकि वो चीज बहुत चर्चा में हो जाती है। तो नियोग प्रथा आप पढ़ते हैं बहुत बार, है ना, उत्पन्न संतान क्षेत्रज कहलाती थी, इसको भी नोट कर लो, है ना। ये लिख लिया पूरा। तो सपिंड व्यक्ति से संतान उत्पन्न करना जब पति मृत हो और पत्नी ने संतान हो। ओके, चलिए अब देखिए, अब हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं जैसे ऋग्वैदिक कालीन जो राजनीतिक स्थितियां रही हैं, राजनीतिक स्थितियों, स्थितियों का मतलब है कि उस समय की जो हमारी राजनीतिक दशा है, ठीक है। देखो, राजनीतिक दशा से आशय इस बात से है कि ये बिल्कुल शैशव काल है, है ना। शैशव काल का मतलब बिल्कुल प्रारंभिक अवस्था है। इस बात को बेहद गंभीरता से समझिएगा, है ना, कि राजनीतिक व्यवस्था जो है ये अपने बिल्कुल प्रारंभिक, हमने कहा ना कि जैसे जन्म होता है बच्चे का, हुँ? तो बच्चे का जन्म होता है तो आप देखेंगे कि उसकी आंखें शुरू शुरू में बहुत चलती हैं, आंखें और उसका सिर, क्योंकि वो हर चीज को बड़े अंदाज से देखना चाहता है, क्योंकि सब कुछ नया है उसके लिए। तो इस समय व्यवस्थाएं नहीं है, है ना, तो सब कुछ आपको ऐसा दिखाई देगा जिसमें आपको कुछ हल्की हल्की कमियां सी दिखाई देंगी, है ना। राजा शब्द का प्रयोग किया जाएगा तो वो बेहतरीन राजा का जो एक ऑरा है ना, तो वो औरे वाला राजा नहीं दिखाई देगा आपको, औरे की जगह और ही तरह का <laughs> राजा दिखाई देगा, ठीक है। तो आइए धीमे से, प्यार से, आराम से, धैर्य से इसको समझते हैं। देखो, राजनीतिक दशा की अगर हम बात कर रहे हैं तो जैसे सबसे नीचे क्या होता है? सबसे नीचे होता है कुल। इस समय सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई क्या थी? कुल। जैसे आज क्या होती है? ग्राम। सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई आज क्या है? ग्राम। ग्रामीण नहीं, ग्राम, है ना। सरकार जितनी भी बुद्धि लगाएगी वो ग्राम विकास पर लगाएगी, है ना, तभी ग्रामीणों का विकास हो जाएगा, है ना। अगर उसे ग्रामीणों का विकास करना है सरकार को तो वो ग्राम पे बुद्धि लगाएगी कि यहाँ सड़क, बिजली, पानी, है ना, ट्यूबवेल लगवाओ, ठीक है, सड़क बनवा रहे हो तो वहां पर उसको हाईवे से जोड़ो। तो सरकार दिमाग लगाएगी गांव पर, गांव वाले अपने आप विकास कर जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे छोटी जो प्रशासनिक इकाई है वो है कुल, ठीक है। अच्छा, कुल के बाद आता था ग्राम। कई कुलों से मिलके ग्राम बन रहा है, कई ग्रामों से मिलकर विश्व बन रहा है, ठीक है, और कई विश्व से मिलकर अंततः जन बन रहा है। ये सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई थी। जैसे आज हम देश या राष्ट्र के रूप में सोचते, समझते, सुनते, देखते हैं, ठीक है। अच्छा, तो ये देख लिया। तो कुल का मतलब यहां किस बात से था? तो कुल का मतलब था परिवार। कुल का मतलब होता है परिवार। और सबसे वयोवृद्ध व्यक्ति जो होता है, है ना, वो इसका मुखिया होता था। ग्राम का जैसे ग्रामीणी, ठीक है, विश का विशपति, जन का जनपति, है ना, जनपति का मतलब राजन, इसी को राजन कहा गया है या राजा, है ना। इस बात को धैर्यता से समझ लीजिए। तो कुछ इस तरह की तो देखो व्यवस्था है, ठीक है। अब यहां पकड़ो इनको, राजा को। जैसे ही राजा को पकड़ोगे तो राजा का जो पद है, ठीक है, वो तो वंशानुगत है। बहुत ध्यान से, है ना, बड़े प्यार से यहां पर आप गलती कर सकते हैं। तो राजा का पद वंशानुगत है, लेकिन ये जो पद है, ठीक है, इस पद से उसे हटाया जा सकता था।
है ना। और हटा कौन सकता था? तो हटाने वाले थे आम सहमति द्वारा। अब आम सहमति कहाँ होती है? तो आम सहमति होती थी, एक संस्था थी विदत, है ना। कुछ इतिहासकार इसे सर्व प्राचीन जन संस्था मानते हैं, विदत को सर्व प्राचीन जन संस्था, ठीक है, विदत। और इसी से उत्पत्ति बताई है सभा और समिति की, कि विदत से ही सभा और समिति का जन्म हुआ है, ठीक है। और एक संस्था गण के बारे में भी हमें जानकारी मिलती है, लेकिन बस इतनी ही जानकारी मिलती है कि गण कोई संस्था थी, गण क्या कार्य करती थी ये हमें जानकारी नहीं मिलती। और बहुत कम सोर्स हैं जो ये कहने का प्रयास करते हैं कि ये एक प्रकार से सैनिक परिषद टाइप की थी। ये जो आप विदत और सभा देख रहे हैं, इसमें स्त्रियां भी भाग लेती थी, स्त्री भी शामिल, ये जो अभी आपसे कहा था राजनीति में भाग, है ना, तो स्त्रियां भी भाग लेती थी। सभा समिति जो है, ये जो है, ठीक है, इनको लुडविग एक हैं इतिहासकार, तो लुडविग साहब ने इनको लोकसभा और राज्यसभा से इनकी तुलना करी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा और महत्वपूर्ण है ये, है ना। जैसे विदत है, इसका 122 बार उल्लेख है ऋग्वेद में, 122 बार, है ना। सभा का 8 बार उल्लेख है, समिति का 9 बार उल्लेख है, तो इनका ऋग्वेद में उल्लेख हुआ है अच्छे से विदत का, ठीक है, नोट कर लिया, आगे बढ़े। अच्छा, ये ध्यान रखना, ये विष जो है ना, इसी से वैश्य शब्द की उत्पत्ति हुई है और बाद में ये विष गायब हो गया था, है ना, बाद में ये विश्व बन गया है। <laughs> भारतीय संदर्भ में तो एक विचार रखा ही जा सकता है, क्योंकि व्यापार करते होंगे, टहलते होंगे हर जगह, है ना। अच्छा, अगला महत्वपूर्ण है ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था, ठीक है।
ऋग्वैदिक अर्थ व्यवस्था। देखो, ग्रामीण संरचना थी, ठीक है, कल ही आपको समझाया है क्यों। पशुपालन पर आधारित थी अर्थव्यवस्था, ठीक है। कृषि कम होती थी। ऋग्वेद में मजबूत लकड़ियों, ठीक है, खादिर, उदंबर, ऋग्वेद में मजबूत लकड़ियों, खादिर, उदंबर का उल्लेख हुआ है, ठीक है। क्योंकि हम लोग एक कॉन्सेप्ट तो क्लियर कर ही चुके हैं कि लोहा तो है नहीं भाई साहब, जब लोहा नहीं है, कृषि हो रही है, तो मुलायम भूमि पर ही खेती हो सकती है और उस मुलायम भूमि में जुताई करने के लिए मजबूत लकड़ी का की चर्चा हुई है, तो खादिर और उदंबर, ठीक है, ये स्पष्ट हो गया। अच्छा, अब यहाँ एक और विचार देखो कि घोड़ा, घोड़ा महत्वपूर्ण पशु था, गाय पूजनीय पशु था, ठीक है। गाय के लिए गाय के लिए, गाय के लिए ना लिखो, ये लिखो गाय से अनेक शब्द बने, ठीक है, जैसे जैसे गोधन, है ना, गविष्टि, युद्ध के लिए, है ना। देखो गाय का जो मूल भावना है गाय की, वो चूंकि पशुपालन पर आधारित है और पशु इसलिए पाल रहे हैं क्योंकि पेट भरना है, ठीक है। तो दूध उत्पादन के लिए गाय, मतलब गाय के द्वारा दिया जाने वाला जो दूध है उसकी मात्रा पर्याप्त होती है। तो जितना ज़्यादा हम गायों को पालेंगे हम उतने बड़े। अच्छा, एक तरफ युद्ध के लिए लोगों की आवश्यकता है तो दूसरी तरफ पेट भरने के लिए पशुओं की भी आवश्यकता है। तो इसको इस अंदाज में देखना, ठीक है, तो इन चीज़ों को, है ना, गविष्टि, ठीक है, युद्ध के लिए, हम्म, इसी में लिख लो, जैसे गोप राजा, गोधुली समय सूचक, ठीक है। अच्छा, ये जो गोधन है, ठीक है, तो गोधन का आशय इस बात से है कि युद्ध गायों के लिए होते थे, ठीक है। तो जैसे नहीं मध्यकाल में हम लोग देखते हैं कि युद्ध हो रहे हैं तो वो लूट के भाग जाते हैं, क्या? सोना चांदी। सोना चांदी क्या है? धन है। तो अगर हम यहां पर गोधन को व्याख्यायित करना चाहें तो गोधन इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि युद्ध गायों के लिए होते थे, तो गायों को एक तरह से धन के रूप में हम समझ सकते हैं, है ना। इसी तरह से एक शब्द दुहित्री शब्द का प्रयोग हुआ है पुत्री के लिए, है ना, पुत्री के लिए दुहित्री शब्द का प्रयोग हुआ है। इसको नोट कर लीजिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी क्रम में आगे बढ़िए कि आर्यों को, या ये लिखो प्रारंभिक, प्रारंभिक आर्यों को लोहे का ज्ञान नहीं था। ठीक है, इसको ऐसे लिखो कि अयस, अयस शब्द का प्रयोग हुआ है, लेकिन उत्तर वैदिक काल में कृष्ण अयस शब्द लोहे को निरूपित करता था। ठीक है, इस समय ये अयस किसे कह रहे हैं या क्या अयस को कहकर ये समझाना चाहते हैं, इस पर थोड़ी सी दुविधा है कि वो अयस किसको कह रहे हैं, जबकि अयस जो है वो लोहे के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम कहें कि आर्य परिचित किससे थे, तो सोना, चांदी, कांसा, पीतल आदि से परिचित थे, है ना, लेकिन लोहे से परिचित नहीं थे। अब अयस का उन्होंने शब्द का प्रयोग किया है तो हम लोग यही अंदाजा लगा सकते हैं उन्होंने इन्हीं में से किसी चीज को अयस के रूप में व्याख्या करने का प्रयास किया होगा। ठीक है, ठीक है, चलिए अगला महत्वपूर्ण प्रश्न कि महत्वपूर्ण फसल जौ, जिसको हम यव कहते हैं, थी। ठीक है, महत्वपूर्ण फसल थी। तो क्रमबद्ध ढंग से चीजें आप सीखते भी जाइए, समझते भी जाइए, उनका मनन भी करते जाइए, है ना, जिससे कि वो चीजें आपको लगभग याद सी हों। चलिए आगे बढ़ें। देखो अब महत्वपूर्ण है धर्म। ठीक है, अब धर्म के लिए एक छोटा सा विचार है, उसको ध्यान में रखिए कि आर्य धर्म को तैयार कर रहे हैं, हुँ? सब कुछ पहली बार है। उन्होंने अनेक देवी देवताओं को चर्चा में रखा। ऋग्वेद में तमाम देवी देवताओं की चर्चा है, एक लंबी श्रृंखला है देवी देवताओं की, और उनकी विशेषताएं उनमें दी गई हैं कि किस देवता की क्या विशेषता है। उस आधार पर यास्क ने उनको तीन भागों में विभाजित किया है, अंतरिक्ष के देवता, पृथ्वी के देवता और आकाश के देवता। अच्छा, जो मूल भावना थी धर्म की वो ये थी कि प्रकृति के प्रति सम्मान या धन्यवाद कैसे दें, क्योंकि जो कुछ भी प्रति प्रकृति में घटित हो रहा है उस घटने वाली चीज के प्रति कोई तो है शक्ति जो जिम्मेदार है, यस और नो। ठीक है, तो यही कारण था कि उन्होंने चाहे जल हो, चाहे प्रकाश हो, चाहे हवा हो, अग्नि हो, कुछ भी जो जिन जिन चीजों से उन्हें विशेष लाभ था, उनके प्रति उन्होंने एक ऐसा भाव, एक ऐसा प्रेम व्यक्त करने का प्रयास किया कि फिर वो धीरे-धीरे इतिहास में देवी देवता के रूप में प्रतिष्ठित हुए। उत्तरोत्तर बढ़ते कालों में हम लोग इन्हीं देवी देवताओं को मूर्ति रूप में देखते हैं। फिर और आगे बढ़ेंगे तो फिर इन्हीं मूर्तियों को मंदिरों में स्थापित कर दिया जाएगा। तो एक विशाल हमें स्थापत्य कला, मंदिर स्थापत्य कला देखने को मिलती है। ठीक है, इन्हीं सब चीजों को लेकर आइए थोड़ा समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे कि आर्य अनेक देवी देवताओं की पूजा करते थे। ठीक है, आर्य अनेक देवी देवताओं की पूजा करते थे। अच्छा, इसमें और हम कह क्या सकते हैं, तो जो अभी आपसे कहा कि पितृसत्तात्मक समाज है ना, तो उसको हम कैसे यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं कि पुरुष देवताओं की संख्या ज्यादा है। ठीक है, पुरुष देवताओं की संख्या ज्यादा है, देवियां संख्या में कम है। ठीक है, ये भी स्पष्ट हो गया है ना, ये भी स्पष्ट हो गया, क्लियर। अच्छा, ऋग्वैदिक जो देवी देवता हैं, एक पॉइंट याद रखिए कि ऋग्वैदिक देव समूह प्राप्त होता है कहां से?
1400 ईसा पूर्व के बोगजकोई अभिलेख से 1400 ईसा पूर्व के बोगजकोई अभिलेख में वैदिक देवता इंद्र, मित्र, वरुण, यही लिख लीजिए, नासत्य, है ना, इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य, इसको ब्रैकेट कर देते हैं। अभिलेख में वैदिक देवता इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य की चर्चा है। ठीक है, आधुनिक टर्की क्षेत्र से प्राप्त ये जो बोगजकोई अभिलेख है, ये बहुत बड़ी विशेषता है जिसको हम कह सकते हैं। ठीक है, और अभी जैसे हम लोग चर्चा कर रहे थे कि यास्क ने इनको देव समूहों को तीन ग्रुप में बांटा है। एक है अंतरिक्ष के देवता, एक आकाश के और एक पृथ्वी के। ठीक है, लिखते चलिए। ठीक है, तो इसमें जैसे इंद्र, मारुत, रुद्र, इस तरह के जो देवता हैं, इंद्र, मारुत, रुद्र, है ना, वायु, इनको अंतरिक्ष के देवता के रूप में पहचाना गया। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। आकाश के देवताओं की बात करें तो धौ यानी कि आकाश, सूर्य, वरुण, ठीक है, इस तरह के देवता आकाश के देवता।
ठीक है, पृथ्वी में जैसे अग्नि है, बृहस्पति है, है ना, सोम है, ठीक है, इस तरह के देवता पृथ्वी के देवता। ठीक है, अच्छा अच्छा इसको नोट कर लीजिए, फिर हम एक चीज हम लोग चर्चा करते हैं। यहां तक नोट कर लिया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे आर्यों ने देवताओं को, जैसे उन्होंने प्रकृति को अगर वो धन्यवाद देना चाहते हैं, प्रकृति में घटने वाली घटनाओं को धन्यवाद देना चाहते हैं, तो सीधी सी बात है कि वो नहीं देख पा रहे हैं कि नियंता कौन है, है ना, वो नियंता को नहीं देख पा रहे हैं। तो उसमें वो क्या कर रहे हैं, जैसे ऋग्वेद में अगर हम चर्चा करें तो जैसे इंद्र, है ना, सबसे ज्यादा सूक्त इन्हीं पर समर्पित है, जैसे ढाई सौ सूक्त इन पर समर्पित हैं इंद्र। तो इंद्र को कहा गया जैसे ये वर्षा के देवता हैं या वीरता के देवता हैं, क्योंकि इंद्र को पुरंदर भी कहा गया है, है ना। पुरंदर का मतलब होता है किलों को तोड़ने वाला। तो कहीं ना कहीं युद्ध और युद्ध में वीरता से जुड़ी हुई बातें हमें इंद्र को, इंद्र से उन्होंने जोड़ी। ठीक है, इसी प्रकार जब उन्होंने जो दूसरा अत्यंत महत्वपूर्ण देवता, देखो महत्वपूर्ण इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ऋग्वेद में चर्चा है, ठीक है, अग्नि है, इन पर लगभग दो सौ सूक्त हैं, है ना। अच्छा, इसको इस बात से भी आप समझ सकते हैं कि ऋग्वेद में जिसकी, जिसके नाम पर ज्यादा से ज्यादा सूक्त हैं, तो आप यही तो मानते हो कि वो उतना ही महत्वपूर्ण हो गया। हम लोग भी यही चर्चा कर रहे हैं, है ना। लेकिन क्या कहा कि और भी विचार हैं, जैसे कि हो सकता है कि इंद्र का आवाहन या ढाई सौ सूक्तों में उनका प्रयोग इस बात का भी तो सूचक है कि वो अपना काम ढंग से ना कर रहे हो, है ना। भाई टीवी पे प्रचार किसका आता है? जो वस्तुएं नहीं बिक रही हैं, जो वस्तुएं स्वतः बिक रही हैं या जो जिनकी बिक्री अच्छी खासी है, वो प्रचार क्यों करेगा? वो तो स्वतः हाथों हाथ बिक रही हैं, या वो संतुष्ट है जितनी भी बिक्री हो रही है प्रतिदिन।
प्रचार तो उनका आता है जो नहीं बिक रही हैं, भैया ये देख लो हम भी हैं, हमें भी खरीद लो, है ना। तो अधिक से अधिक नाम आने का एक अर्थ यह भी निकलता है, ठीक है। खैर, अग्नि, अब अग्नि अत्यंत महत्वपूर्ण क्यों? अब जैसे मान लीजिए कि जजमान यजमान बैठे हैं, है ना, यज्ञ चल रहा है सब, ठीक है। अब यज्ञ में हो क्या रहा है? यज्ञ में अग्नि प्रज्वलित है, है ना, अग्नि प्रज्वलित है। तो इस अग्नि से हो क्या रहा है? इस अग्नि से कहीं ना कहीं धुआं उठ रहा है, नहीं? तो धुआं कहाँ जा रहा है? ऊपर। तो इसीलिए अग्नि को क्या कह दिया गया कि ये मनुष्य और देवता के बीच संबंध स्थापित करता है, है ना। अगर यज्ञ से आप भावनाएं निकालो बाहर, ध्यान से सुनना, अगर यज्ञ से भावनाएं बाहर निकालो तो यज्ञ की भावना क्या है? अग्नि यज्ञ क्यों हो रहा है? अगर उसके क्रिया पक्ष को देखा जाए तो विभिन्न प्रकार की सामग्रियां हैं, है ना, और सारी सामग्री बेहतरीन और सुगंधित, है ना। उसके बाद अग यज्ञ में अग्नि प्रज्वलित की जा रही है, बेहतरीन मंत्रोच्चारण हो रहा है, ठीक है। तो ये सब कुछ जो पृथ्वी पर हो रहा है, जमीन पर हो रहा है, तो वो एक मैसेज है, है ना, जो ऊपर पहुंचाया जा रहा है। किसके माध्यम से? अग्नि के माध्यम से, धुएं के माध्यम से। क्योंकि इसके अलावा क्या हम कारण कह सकते हैं? शांतिपूर्वक बैठ के भी मंत्रोच्चारण हो सकता है, लेकिन नहीं, पूरे विधि विधान को तैयार किया गया, तो बिना सोचे तो नहीं किया गया होगा, है ना। इसी तरह से एक तीसरा भी महत्वपूर्ण देवता है जिसको वरुण देव कहा गया है, है ना। वरुण देवता ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण देवता है, है ना। ये जल के देवता है वरुण देवता, है ना। दूसरा, इनको रित का रक्षक कहा गया है, रित का रक्षक, ठीक है। रित का मतलब क्या है? रित का मतलब होता है प्रकृति का नियामक, प्रकृति का नियामक। प्रकृति के नियामक का मतलब है लॉ ऑफ नेचर, मतलब जो कुछ भी प्रकृति में घटना घट रही है उसका नियंता है ये। दिन होता है, रात होती है, हवा चलती है, पानी बरसता है, मतलब प्रकृति में जो भी घटनाएं घट रही हैं उनका ये नियंता है। तो कहने का आशय प्रकृति का नियामक है, है ना। और प्रकृति में जो घटनाएं घट रही हैं वो लगातार घटती रहती हैं, उनको हम यूनिवर्सल ट्रुथ कहते हैं, है ना। सूर्य पूरब से निकलता है, ये यूनिवर्सल ट्रुथ है, ठीक है। तो उसी आधार पर ऋत का एक अर्थ होता है सत्य, ध्यान रखना, ठीक है। ये दोनों ही आपको अर्थ ध्यान रखने हैं, बहुत ध्यानपूर्वक इसको नोट कर लीजिए, है ना। साथ ही साथ अगर हम लोग चर्चा करें तो देखो देवियां भी थीं, ऐसा नहीं है कि देवियां ना हो, है ना। देवी पूजा भी थी, ठीक है। तो देवियों में हमें किनके नाम मिलते हैं, जैसे उषा, अदिति, है ना। तो इस प्रकार से हमें देवियों के नाम भी मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि देवियां नहीं थी, देवियां भी थी, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। और अब सबसे महत्वपूर्ण बात, ठीक है, ध्यान से इसको भी सुनना, ठीक है। देखो आर्य जो ऋग्वैदिक आर्य हैं वो पूजा पाठ कर रहे हैं, यज्ञ आदि संपन्न करा रहे हैं, तो चाहे तो यज्ञ समझ लो और चाहे तो पूजा समझ लो, है ना। देखो बहुत ध्यान से कि उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य से वो ये काम कर रहे हैं। हम्म तो ध्यान रखना कि उनका जो उद्देश्य है वो एक है संतति अर्थात संतान प्राप्ति, है ना। दूसरा उनका उद्देश्य है आरोग्य, ठीक है, कि निरोगी काया हो, रोग ना हो, दीर्घायु हो। तो इन सब चीजों से ये बात स्पष्ट हो रही है कि उनका जो उद्देश्य है वो मूल रूप से लौकिक उद्देश्य थे, पारलौकिक नहीं, अत्यंत महत्वपूर्ण। ठीक है, लौकिक उद्देश्य है, पारलौकिक नहीं, है ना। अच्छा, संतति में दोनों ही हैं, है ना, मतलब वृद्धि, है ना, तो इसमें मनुष्य और पशु दोनों की वृद्धि की, है ना, बात है, क्योंकि हम हम लोगों ने अभी चर्चा करी कि युद्ध में पुरुष और खाने पीने पेट भरने के लिए पशु, तो दोनों ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। अब इसी को हम लोग क्रम में जारी रखेंगे कल उत्तर वैदिक काल से। तो उत्तर वैदिक काल को हम लोग तुलनात्मक रूप से पढ़ेंगे। ठीक है, तो पूरी उम्मीद की जाती है कि आपको चीजें समझ में आई होंगी और क्रम हम लोग अच्छे से मैनेज करके चलेंगे और कल इसी समय फिर मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।